हेलो एवरीवन, स्वागत है UPSC वाला पे। आज हम पढ़ेंगे fundamental duties और डीपीएसपी। दोनों के दोनों एक्चुअली तो देखो फंडामेंटल राइट के साथ ही रहते हैं। हम जब भी एफआर पढ़ने निकलते हैं, यानी संविधान का पार्ट थ्री हो गया और पार्ट फोर हो गया और पार्ट फोर ए हो गया, तो ये तीनों के तीनों एक साथ क्लब रहते हैं। ये क्या क्या है सर? पार्ट थ्री में तो हमने जो पिछली क्लास में देखा था वो है जो कि क्या है हमारे fundamental rights. पार्ट फोर में आते हैं हमारे डीपीएसपी। ये क्या होते हैं सर? ये होते हैं जो जो अभी चैप्टर है। और इसके बाद हम पढ़ेंगे, अभी यहीं पे पढ़ेंगे हम एफडीज, fundamental duties. ये एफडी नहीं है, फिक्स्ड डिपॉजिट नहीं है। नाउ क्या हो रहा है सर, हम पार्ट थ्री पार्ट फोर एक साथ क्यों बोल रहे हैं? हम कह रहे हैं पार्ट थ्री में कुछ fundamental rights हैं, कई सारे हैं, आर्टिकल उन्नीस, बीस, इक्कीस सब कुछ है, ठीक है। ऐसे ही कुछ ऐसे अधिकार हैं जो स्टेट द्वारा हमको दिए जाएंगे, और ये देने का तरीका जो गिविंग होगी, जो स्टेट हमको या राज्य हमको जो देगा, राज्य यहां पे मतलब है इंडिया हो, यूपी हो, बिहार हो, सारे राज्य, ठीक है। तो कुछ राइट्स हैं जो हमको संविधान कह रहा है तुम्हें मिलेंगे ही मिलेंगे, तुम्हें दे ही रहे हैं, क्या बोलने की आजादी, कहने की आजादी। और कुछ ऐसे अधिकार हैं जो आपको स्टेट दिलवाएगा किसी फॉर्मल तरीके से, किसी किसी मेहनत की वजह से, कोई समय लगेगा उसमें होने में। तो हमने क्या किया, हमने पार्ट थ्री में ऐसे ऐसे रखे जो मौलिक अधिकार है, और पार्ट फोर में रखे जो अधिकार किसी कानून के रूप से, कानून के माध्यम से आ पाए। अब पार्ट फोर पीछे पीछे चिपक के चलता है हमेशा। ये क्या कहता है? ये है ड्यूटी, ये है धर्मा, ये चेंज नहीं होना चाहिए, ये कोई भूले नहीं। अब पूरी कहानी समझनी है हमें, क्या हो क्या रहा है सर, कैसे कैसे हुआ है। शुरू करते हैं कहानी। हाँ, ये है आपका संकल्प 2026 के लिए, टाइटन 2026 के लिए। Batches are live, you can go and check. और आपको ये यहाँ प्राइसेस भी रिवील हो चुकी हैं, दिवाली ऑफर के बाद से ही प्राइसेस लगी हुई हैं। You can you can आप आप इस फोन नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक लगी होगी। चलो कहानी शुरू करते हैं इसके बाद। हाँ, टेलीग्राम चैनल भी हमारा, सब चीज जान लो आप यहीं के यहीं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, अपने क्वेश्चंस आप लोग यहाँ पे आंसर करते हो, हम उसको डिस्कस करते हैं, हम उसको हाँ तो हम उसको डेली लाइव आते हैं शाम को, और इत्तेफाक से शाम को छह बजे जब संभव का बैच होता है वहीं पे यहाँ पे लाइव भी होता है टेलीग्राम पे। सो, हमने आपको बोला था कि आपको क्या मन है, आपका पोल करवाया था आपसे, आपने छह बजे का ही टाइम दिया था पोल में सबसे ज्यादा बच्चों ने, तो अब छह बजे ही है वो, क्योंकि डेमोक्रेसी विंस हर जगह। नाउ चलते हैं हम डीपीएसपी की तरफ। डीपीएसपी कहानी कैसे शुरू हुई? डीपीएसपी कहानी शुरू ऐसे होती है कि क्या होता है, हम थे इंडिया जब गुलाम था उस समय 1935 की बात याद करो। 1935 में सबसे ऊपर कौन है हमारे, हमारे ऊपर कौन है? ब्रिटिश सरकार, ठीक है, ब्रिटिश गवर्नमेंट है। और इंडिया में कौन सबसे कौन सबसे बड़ा ऑफिसर है ब्रिटेन का, जो उस समय राष्ट्रपति और पीएम की भूमिका निभा रहा है, वो है हमारा वाइसरॉय। तो वाइसरॉय जी यहां बैठे हुए हैं इंडिया में, दिल्ली में, ठीक है। वाइसरॉय जी को कुछ ऐसी हिदायतें मिली थी, कब? 1935 का government of India act, GOI act, ये एक्ट आया था, याद आया? ये एक्ट में कुछ कुछ ऐसे इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन लिखे हुए थे। मतलब क्या है ये ऐसे इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन मतलब होते हैं कुछ इन्हें जो वाइसरॉय साहब को ये बोला गया कि तुम जब इंडिया में रूल कर रहे हो, अब क्योंकि हम इतनी ज्यादा मार्क तो, तो हम इतनी ज्यादा मार कुटाई खा रहे हैं इंडियंस से, अब इंडियंस जो है उग्र हो गए हैं, इंडियंस जो है अब मान नहीं रहे कोई भी बात को। ऐसे में वाइसरॉय जी जब इंडिया को रूल कर रहे हैं उन्नीस सौ पैंतीस के बाद से आगे जब तक और अगले बारह साल और, तो आप ध्यान रखना, हालांकि पता नहीं था बारह साल होने वाले, पर बारह ही साल निकले, चलो। तो आप कुछ ऐसे बातें याद रखना जो हम आपको यहां तो जो हम आपको यहां से लिखवा के दे रहे हैं, इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन। ये क्या था सर? ये था कि एक जो कि, कि हमारा इंडिया इनके थ्रू जो गवर्न हो रहा है, जो गवर्न ये लोग कर रहे हैं, अब ये अब ये साहब जब यहाँ बैठ के काम कर रहे हो तो ये साहब कुछ कुछ बातें याद रखें। वो बातें ये थी, वो बातें इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन थी। पहले हमारा क्या था, पहले पहले हमारा इंडिया क्या था, एक पुलिस स्टेट था। एक कहने के लिए मतलब उन्हें कोई मतलब नहीं था ब्रिटेन को कि हमारा यहाँ पे वेलफेयर हो रहा है कि नहीं, विकास हो रहा है कि नहीं। वहां उन्हें खाली मतलब था कि टैक्स भरो और इसके बाद तुम चाहे जियो मरो, हमें फर्क नहीं पड़ता है, पैसा चाहिए हमें और हम लॉ एंड ऑर्डर बना के रखेंगे, शायद हम नहीं जानते तुम्हारा विकास, चलो जाओ। जब हम आजाद हुए, फाइनली आजाद होने के बाद हम क्या हैं, हम एक आजाद कंट्री हैं जो कि एस्पायर करता है, उम्मीदें लगाता है, एस्पिरेशन है हमारी और होप्स है हमारी कि हम एक दिन बनेंगे क्या, वेलफेयर स्टेट। ये वेलफेयर स्टेट की कल्पना स्थापना के लिए हमारे अंबेडकर जी ने बोला कि ये मेरा फेवरेट टॉपिक है, पर्सनल उनका सबसे उनका पसंदीदा टॉपिक था। उन्होंने कहा था जब भी आप जब भी आप डीपीएसपी याद करना तो डीपीएसपी आपको ये सिखा देगा कि आने वाली कोई भी सरकार हो, कैसी भी सरकार हो, वो डीपीएसपी से अगर अगर याद रखे तो वो खुश रहेगी। हमारे संविधान में पार्ट फोर में मेंशन हो गई, कहां कहां से, आर्टिकल छत्तीस से लेकर आर्टिकल इक्यावन के बीच में। ओके ठीक है जी। अब ये तब अब ये देखो शुरुआत तो वहीं से जो हमने बात करी पीछे उन्नीस सौ पैंतीस की, नाइनटीन थर्टी फाइव का इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन थे। लेकिन जब हमने संविधान में इंकॉर्पोरेट किए ऐसे कुछ इंस्ट्रक्शन, हमने कहा तुम्हारा ही पड़ोसी जो ब्रिटेन की सरकार का पड़ोसी था आयरलैंड, आयरलैंड, आयरलैंड का अपना संविधान है। आयरलैंड के संविधान को हम क्या बोलते हैं इंग्लिश में, आयर, ठीक है, आयर होता है। हमने इस संविधान से देखा, हमने कहा ये तो तुमने बढ़िया चीज रखी हुई है, ये चाहिए अपने को। हमने कहा ये, हमने कहा ये टॉपिक बढ़िया है। इसके बाद जो सप्रू जी की कमेटी, आप यहाँ फोटो देख रहे हो, एक ये लड़ाई, ये लड़ाई का मैटर चल रहा था। लड़ाई का मैटर क्या था, आईएनसी वर्सेस मुस्लिम लीग लड़े हुए हैं आपस में, कोई नहीं मानने को तैयार है कि डीपीएसपी कैसी होगी, कौन से कौन से अधिकार किसको मिलेंगे, क्या जाएंगे, क्या करना है। आखिर में तेज बहादुर सप्रू जी, इनकी अध्यक्षता में टीबी सप्रू जी, अगर कुछ लोग आईआईटीज के हों तो उनको पता होगा सप्रू हॉस्टल होता है कई सारे आईआईटीज में, आईआईटी खड़गपुर में भी हर जगह है। तो सप्रू जी की अध्यक्षता में कमेटी बनती है। इस कमेटी की जिम्मेदारी होती है कि ये तय करो कि ये लड़ाई का मैटर क्या है, ये लड़ाई कितनी सीरियस है। तो सप्रू जी की कमेटी ने कुछ कुछ हमारी बातें बताई, सप्रू कमेटी की रिपोर्ट आई और बोला गया कि डीपीएसपी पे जो लड़ाई चल रही है, कुछ लोग कह रहे हैं डीपीएसपी को बिल्कुल मुस्लिम लीग और आईएनसी सब लोग कह रहे हैं जस्टिफाई, एकदम जस्टिफेबल कर दो और एकदम नॉन जस्टिफेबल कर दो। तो यहाँ पे सेपरेशन लाया गया। यहाँ सेपरेशन ये किया गया कि कुछ अधिकार ऐसे होते हैं लोगों के, कुछ अधिकार जो हमने पीछे बात करी पार्ट थ्री में डाले गए हैं, ये अधिकार जस्टिशिएबल हैं। अगर मेरे बोलने के अधिकार का हनन हुआ तो मैं जाऊंगा सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, पर कुछ मेरे अधिकार हैं जो डीपीएसपी के थ्रू मुझे मिल सकते हैं। अब वो अधिकार अगर पूरे नहीं हो पा रहे हैं तो मैं सरकार की गर्दन पकड़ के मैं सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकता, नहीं, उस चीज के लिए नहीं जा सकता मैं, ठीक है। तो ऐसे करके डिवीजन हुआ। सप्रू जी की कमेटी, तो, तो इनकी सप्रू जी की कमेटी की जो भी रिकमेंडेशन आई वो हमारे सर बी एन राव, नाम के आगे सर लिखा हुआ है इसलिए हम इनको सर बी एन राव ही बोलेंगे। कौन थे ये? कोई तो थे, ये बड़े आदमी थे, इनका नाम बताना, जो अब इनके बारे में बताना जरा ये कौन थे। अब सर बी एन राव जी की अध्यक्षता में हमने बात करी कि sir B N Rao, sorry sir B, so sir B N Rao ने बोला आ, हमारे ड्राफ्टिंग कमेटी को, हमारी संविधान सभा को, कि जो डीपीएसपी होंगे जैसे भी हो, जितने भी हो, फर्क नहीं पड़ता है। डीपीएसपी को हम रखेंगे नॉन जस्टिशिएबल, और बाकी जो हमारे fundamental rights होंगे, fundamental rights होंगे ये होंगे जस्टिशिएबल। ठीक बात हो गई। चलो, कुछ हमारे जो भी डीपीएसपी है, हमारे डी-, हमारे डीपीएसपी को हम करते हैं कुछ कुछ तरीके से बांटते हैं। हम कैसे बांटते हैं? हम कहते हैं कुछ डीपीएसपी हैं सोशलिस्टिक नेचर के, समाजवादी साम्यवादी नेचर के, कुछ डीपीएसपी हैं गांधीयन फिलोसफी के। गांधी फिलोसफी क्या कहती है? जो सर्वोदय समाज की कल्पना करने के लिए। और फिर होती है हमारी कुछ लिबरल इंटेलेक्चुअल डीपीएसपी। ये क्या बात करती है कि आगे आने वाला समय को हम कैसे, हायरार्की कैसे, वहां पे नई नई हम एक्टिविटी कराएं, नहीं हम, हम नया नया युग कैसे लाएंगे, वो लिबरल इंटेलेक्चुअल देखता है अंबेडकर जी के हिसाब से। और इवन, अ, जो हमारे ग्रैनविल ऑस्टिन है, ये सारे लोग, बड़े-बड़े जो लोग स्कॉलर्स हैं, उन सब ने कहा डीपीएसपी सबसे नॉवल फंक्शन है, सबसे नॉवल फीचर है, ऐसी कोई बात ही नहीं है जो डीपीएसपी जैसी कोई और कर सके। यानी डीपीएसपी अंबेडकर जी का फेवरेट टॉपिक क्यों है? क्योंकि आने वाली जो भी सरकार हो, अगर वो डीपीएसपी याद रख ले तो उसका काम हो जाएगा। वो ऑस्टिन साहब ने ही बोला कि संविधान की कॉन्शियंस, संविधान की जो चेतना है, वो चेतना झलकती है डीपीएसपी में। फिलोसफी है संविधान की। चलो चलते हैं डीपीएसपी की तरफ, क्या क्या करते हैं और डीपीएसपी हमारे साथ। तो डीपीएसपी पहली बात तो ये समझ लो आप, डीपीएसपी उसी वेलफेयर स्टेट की कल्पना कर रहे निकलते हैं जो कि हमने अपने आदर्श के रूप में लिया था। हमारे संविधान, अ, के निर्माताओं ने जो बात बोली थी कि इंडिया आगे चल के, अभी तो नहीं लेकिन जब भी एक वेलफेयर स्टेट बन पाए, वेलफेयर स्टेट क्या करता है? वेलफेयर स्टेट मतलब होता है कि सर्वांगीण विकास, मल्टी डायमेंशनल विकास हो जाए हर, हर भारतीय का, जो भी भारतीय भी ना हो चाहे बाहर के लोग भी हों, अगर वो लोग हमारे यहाँ भी हैं तो हम सर्वांगीण विकास की बात करेंगे। हम हर हाल में किसी भी व्यक्ति को हम, अ, छोटा बड़ा नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे आपको जैसा चाहिए अपना जीवन काल, जैसा भी आप जीना चाहते हो वो फुलफिल आप कर पाओ अपने एस्पिरेशन, अपने होप। तो मल्टी डायमेंशनल डेवलपमेंट हर, हर व्यक्ति का, हर व्यक्ति, हर पर्सन का, ऐसा, ऐसा हमारा वेलफेयर स्टेट का कल्पना होती है। अब ये, अब ये, अब ये, अब ये जो डेवलपमेंट हो रहा है, क्या डेवलपमेंट किसी कॉस्ट पे होगा? एनवायरनमेंट की कॉस्ट पे होगा? नहीं, ऐसा भी नहीं होगा। क्या ये डेवलपमेंट किसी और देश को हानि पहुंचा के होगा? नहीं, ऐसा भी नहीं होगा। क्या ये डेवलपमेंट किसी ऐसी चीज से होगा जो कि बहुत ही निर्दयी या बहुत ही क्रूर चीज है? नहीं, ये भी नहीं होगा। तो यानी जब वेलफेयर स्टेट की बात आएगी, वेलफेयर स्टेट सबका भला चाहेगा, एक सोशल इकोनॉमिक जस्टिस की बात करेगा, और वेलफेयर स्टेट सबके लिए बराबर है, बस ये बोला गया। अब impose a moral obligation on the state, यानी कि डीपीएसपी वो है, एक मॉरल लेसन है, एक ऐसे लेसन है, ये सरकार को हिदायतें हैं कि याद रखना जब भी कोई अगला एक्ट बनाने निकलो, आप कोई भी एक्ट याद करो सरकार का, वो एक्ट में हमेशा ही कुछ ना कुछ ऐसे ऑब्जेक्टिव होगा। जब भी कोई एक्ट आता है, कोई बिल जब, जब पार्लियामेंट में पेश होता है, कोई विधेयक, तो उस समय पे पार्लियामेंट में ये, ये, ये बात पर डिस्कशन होता है कि ये बिल क्यों ला रहे हैं, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, पर्पस क्या है। तो जब वो ऑब्जेक्टिव में जब मेंशन होता है कि साहब हम इसलिए ला रहे हैं क्योंकि समाज का एक अंग है, समाज का एक वर्ग है, या पूरे देश का जो टैक्स कलेक्शन है वो कम हो गया है, जो भी हो गया है, वो सारी चीजों को हम, वो सारी, वो सारी चीजों को हम, हम उनका पर्पस है हमारा कि फुलफिल कर सकें। ठीक है, ये कोर्ट्स को हेल्प करती है कि ये चेक करने में कोई संविधान, कोई, कोई संविधान संशोधन हो, चाहे कोई नया अधिनियम हो, कोई कानून हो, कोई रूल हो, कोई रेगुलेशन हो, कोई बायलॉ हो, कोई ऑर्डर हो, कुछ भी हो, अगर वो डीपीएसपी को फुलफिल करवा रहा होगा तो कोर्ट कहेगी हाँ ठीक है, फिर तो यार फिर तो सही चीज है, फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। नाउ कॉमन मिनिमम प्रोग्राम है फॉर एवरी गवर्नमेंट कि सरकार कैसी भी हो, left right centre, centre right, left right, centre left, जो भी हो, सरकार कैसी भी आइडियोलॉजी की हो, कोई फिलोसफी की हो, वो याद रखे कम से कम इतना आपको फुलफिल कराते हुए जाना है अपने पांच साल के कार्यकाल में। पांच साल के कार्यकाल में सरकार कैसी भी आए जाए, यहां पे सरकार के पास कुछ कुछ हिदायतें रहेंगी। ये सरकार तो अब सरकार, अब एक सरकार आती है, वो कहती है नहीं साहब हम करेंगे पूरे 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 विश्व में तहलका मचा देंगे हम। क्यों? क्योंकि हम सबको देंगे यूनिफॉर्म वेज देंगे, मिनिमम वेज देंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि सरकार ने अब, अब चाहे सरकार किसी भी कोई भी दल की हो, कोई पार्टी की हो, फर्क नहीं पड़ता है। आगे आने वाली सरकार जो होगी वो भी डीपीएसपी को याद रखते हुए कोई नया कानून बनाएगी, यानी कि स्टेबिलिटी मिल रही है और कॉन्टिन्यूटी बरकरार रह गई है। ये बात समझ में आ गई, ठीक है जी, ओके। ना आगे चलते हैं। Supplement and complement the fundamental right. कुछ फंडामेंटल राइट जो हमने बात करी, फंडामेंटल राइट जिनको हमने जस्टिशिएबल नहीं बनाया, उनको हमने डाला डीपीएसपी में। तो डीपीएसपी के थ्रू जब वो तो जब सरकार कोई, जब कोई एक्ट पारित करती है या कोई काम नया एक्शन करती है, तो वो सप्लीमेंट करता है, कॉम्प्लीमेंट करता है हमारे fundamental rights को, हमारे मौलिक अधिकारों को, जो आर्टिकल बारह से लेकर आर्टिकल पैंतीस के बीच में लिखे हुए हैं। ठीक है जी, ओके। अब एक और सिग्निफिकेंस है इनका डीपीएसपी का, वो ये है कि ये एक गाइड है, फ्रेंड है, फिलोसोफर है किसी भी रूलिंग पार्टी के लिए, किसी भी रूलिंग कोई सरकार के लिए, कि ये याद रख लोगे जीत जाओगे, अगला चुनाव भी जीत जाओगे। बस डीपीएसपी का सबसे बड़ा उद्देश्य ये है कि you can win the next election. ये पॉसिबल है क्योंकि जब आप जनता के सामने अगली बार जाओगे और जनता आपसे पूछेगी, अगर जनता पढ़ी लिखी हो, कि साहब आपने तो कहा था कि डीपीएसपी लागू करवा दोगे, ये करा दोगे, वो कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है ये सब बातें, आप तो ये कर देंगे, वो कर देंगे, कहाँ कर देते। तो अब जब अगले इलेक्शन में आपको उतरना पड़ेगा सर, अब जब जनता के सामने, और जनता आप सवाल पूछेगी कि क्या भैया इतने आप तो समय वोट लेके गए थे, ये, ये करा देंगे, वो करा देंगे, कहाँ है, सड़क तक नहीं है यहाँ पे तो। सो, इसका मतलब है कि ये रूलिंग पार्टी के लिए फ्रेंड, फिलोसोफर है, गाइड भी है और रूलिंग पार्टी के लिए बहुत हेल्पफुल है। कोई इसको ये नहीं सोचे डीपीएसपी जिम्मेदारी है, नहीं करनी, ये करनी, तो डीपीएसपी कई सारी जिम्मेदारियां देता है सरकार को। ये क्या करता है कि स्टेट के, स्टेट यानी कोई भी, यहाँ पे स्टेट का वर्ड यहाँ पे मैं बात कर रहा हूं, चाहे नेशन ले लो आप, एज इंडिया ले लो भारत, या कोई भी हमारे जितने भी हमारे यूपी बिहार, मैं देखो वही स्टेट लेता हूं जहां के, जहां की देखो बोलचाल भाषा मुझे आती है और जहां के बच्चे हमको ज्यादातर देखते हैं। तो यूपी बिहार हो गया, कर्नाटका हो गया, या वेस्ट बंगाल हो गया, या अपना एमपी राजस्थान, कुछ भी स्टेट, कोई भी यूटी, कुछ भी ले लो आप, ठीक है, ये सब के सब स्टेट का वर्ड यहाँ पे स्टेट का मतलब है कि कोई भी स्टेट हो, चाहे वो नेशन पूरा एज अ होल की बात कर लो, चाहे अपने अपने स्टेट्स की बात कर लो, they should keep in mind while formulating कोई भी नया कानून, कोई भी नई policy, कोई भी नई स्कीम, कोई भी आपको नया बनाना है तो ये याद रख लेना, ठीक है जी, okay. Constitute a very very comprehensive economic, social and अपना पॉलिटिकल प्रोग्राम, जिसकी वजह से हमारे देश में डेमोक्रेसी जो स्थापित रहे, डेमोक्रेसी बरकरार रहे, और जब भी डेमोक्रेसी बरकरार रहेगी लोग जागरूक हो जाएंगे। डेमोक्रेसी बरकरार होती है मतलब क्या होता है? मतलब ये होता है डेमोक्रेटिक स्टेट बन गया है, अब लोग क्या हो गए, लोगों के हाथ, अब लोग, अब लोग एम्पावर्ड हो गए। जब लोग एम्पावर्ड हो जाएंगे तब लोग जानेंगे अच्छा हमारे साथ तो इतना अन्याय हुआ था पहले, अब आगे नहीं होना चाहिए, ठीक है। आगे नहीं होने के लिए तो हमारी जनता क्या सोचेगी कि साहब हमारा तो आर्टिकल 19 भी है, हमारा तो आर्टिकल 21 भी है, हमारा तो आर्टिकल ये भी है, वो भी है, फलाना ढिमकाना सारे आर्टिकल है। इसका मतलब है कि जनता में चेतना आ चुकी है, जनता पढ़ लिख गई, जनता को सोशल प्रोग्राम मिल गया, पॉलिटिकल प्रोग्राम मिल गया, जनता हमारी हमारी इकोनॉमिकली भी हमारी स्ट्रांग होनी होती आई, मान लेते हैं। चलो अब जनता का एक वर्ग होगा जो बोलेगा ओ भैया डीपीएसपी में तो आप इतने वादे लिखे हुए हैं संविधान में, ये सब कब पूरे होंगे? तो डीपीएसपी में अगर वादे नहीं पूरे हो पा रहे हैं क्योंकि हमारे क्योंकि हमारी सरकार पूरी नहीं कर पा रही है, इसकी वजह से हो सकता है कुछ लोग चले जाएं कोर्ट में। यहीं पे डीपीएसपी को बोल दिया गया नहीं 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 डीपीएसपी यार नॉन जस्टिसेबल है, ये ज्यादा हो जाएगा। सप्रू जी की कमेटी ने यही बात बोली, सर बी एन राव ने यही बात बोली कि भैया डीपीएसपी को अभी जस्टिसेबल मत करो, अभी इतने हमारी सरकार अभी इतनी भयंकर नहीं हो पाई है कि ये सब काम कर डाले। तो अगर ये जस्टिसेबल नहीं है फिर क्या करें, कोई ऑप्शन नहीं है क्या? ऑप्शन है, तब भी ऑप्शन है। कोई सरकार जब भी कोई एक्ट लेके आती है, कोई एक्ट, कोई कानून, तो उस एक्ट की कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी, ये वर्ड बहुत बड़ा वर्ड है, इस वर्ड को मैं लिख रहा हूं छोटे जगह पे, लेकिन वर्ड का अहमियत बहुत है। यहाँ देखो बड़ी बड़ी जगह पे लिखते हैं, एक्ट आया, कोई भी एक्ट ले लेते हैं, एक्ट मान, कोई भी एक्ट आप बताओ, एक रैंडम एक्ट आप बता दो, मैं उस एक्ट को यहां पे लिख दे रहा हूं, जो आप बोलोगे वो यहां लिखा, वो यहां पे लिखा जाएगा। फिर इस एक्ट की चेक होगी क्या, कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी। जैसे ही इस एक्ट की संवैधानिकता चेक हुई, मतलब इसको संविधान की कसौटी पर रख के रगड़ा गया, जैसे जौहरी करता है, सुनार करता है, जब कोई आप जेवरात लेके जाते हो, कोई कोई जूल लेके जाते हो किसी दुकान पे, किसी इसकी इसके सुनार के, तो सुनार के पास एक कसौटी होती है, पत्थर होता है, उस पत्थर पे वो उसको रगड़ के देखता है कि ऐसा तो नहीं है कि इस पे ऊपर बस खाली पीला पेंट हो, <coughs> पीला पेंट हट जाएगा तो वो अंदर का मेटल बाहर आ जाएगा। अगर वो असली सोना है तो उसमें से पेंट उतरेगा ही नहीं क्योंकि वो सोना है। तो अब संविधान की कसौटी पे जब कोई चीज को रगड़ा जाता है, कसा जाता है, तब कोर्ट ये चेक करती है, ये कोर्ट देख लेती है, यहाँ पे ये कोर्ट को हेल्प करता है। और क्या कसौटी क्या है, हमारे यहाँ पे कसौटी है डीपीएसपी, हमारे यहाँ पे कसौटी क्या है, fundamental rights. ये हमारे यहाँ कसौटीज हैं, ऐसी कसौटी हमारे हम, तो हमारे हमारे कोर्ट्स को मिली हुई है, जो कोर्ट्स क्या करती है, संविधान में से कुछ भी ढूंढ लेती है कि अगर इसके अगेंस्ट गया कोई चीज तो वो मारी जाएगी, उसकी बेमौत उसकी हत्या होगी। मतलब क्या है, कोई भी एक्ट अगर आया, जो भी एक्ट का आपने यहाँ पे नाम बताने वाले हो, तो इस एक्ट में अगर कुछ भी सेक्शन ऐसा है जो संवैधानिक नहीं है, गया वो, कुछ नहीं बचना उसमें से, कुछ भी नहीं बचेगा। अब इसका मतलब है ये ये आ, ये कोर्ट को हेल्प कर देता है कि कोई भी चीज को हम बरकरार रखना चाहें तो हम बरकरार रख सकते हैं। ये तब हो पाएगा जब संविधान के द्वारा उसको चेक कर सकें। ये क्यों नहीं किया हमने जस्टिसेबल, जो अभी मैं इतनी पूरी मैंने बात करी, ये इसलिए नहीं किया। आप समय याद करो संविधान कब बना था, जरा थोड़ा ही समय याद कर लेते हैं, 1947, ठीक है, 1949 संविधान लिख लिया गया, साइन हो गया सबके, जितने भी दो ढाई सौ लोग थे उसमें ऑलमोस्ट, तो उनके सबके सिग्नेचर हो गए उस पर, जो हमने संविधान उसमें देखा भी था, लास्ट में सिग्नेचर है सबके। अब 1949, 1950, लो 1951, पहला इलेक्शन हो रहा है, कुछ है ही नहीं अभी समय, कुछ कहाँ कर लें, क्या ले जाएं, क्या कर लाएं, कुछ समय कितना कर लोगे आप। ये सरकार वो है जिसको एक देश मिला है जो ऑलमोस्ट बिखरने को तैयार है, जो देश इधर उधर से कुछ ना कुछ, कोई इसमें लीकेज है, कोई प्रॉब्लम है, कोई दीवार टूटी है, कोई कभी किचन में कुछ अपना प्रॉब्लम है, तो आप कितना सुधार लोगे। ये बात हुई। अब ये एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल लिमिटेशंस थी उस समय सरकार पे, और हमने कहा यार ज्यादा हो जाएगा इस समय, डीपीएसपी को लागू वो नहीं करा पाएंगे, एनफोर्सिएबल तो नहीं हो सकता। इसका मतलब है कुछ प्रिंसिपल्स को हमने बोल दिया है कि इसमें जो भी सिद्धांत लिखे हुए हैं, जो भी डीपीएसपी में जो हम आगे देखेंगे अभी क्या क्या होते हैं, ये सिद्धांत जो हैं ये एक मॉरल कॉनोटेशंस हैं, ये एक मॉरल फिलोसफी है, एक मॉरल प्रीसेप्ट्स हैं, एक मॉरल लेसन है सरकार के लिए। यानी कि कुछ ऐसे सोशल डेवलपमेंट के लिए हम ऑलरेडी हम बोल रहे हैं कि हमारे पास इनएडिक्वेसी है, हम भैया कहां से कर लें, हम हमारे पास, आपके पास तीन प्रॉब्लम है, तीन में से पहली प्रॉब्लम है भूख, लो है, दूसरी प्रॉब्लम क्या है, एजुकेशन, ठीक है, अब तीसरी प्रॉब्लम क्या है, एक और बात कर लेते हैं, लो चलो अब बताओ उसमें से आप पहली क्या सॉल्व करोगे, ठीक है। तो इसका मतलब है हमारा सोशल डेवलपमेंट के लिए हमारे पास कुछ ऐसी प्रॉब्लम है जो हमारे पास सबसे बुनियादी है, पहले हम उसे ही सॉल्व कर लें, पहले उसको देख लेंगे, फिर इसको देखेंगे, फिर इसको देखेंगे। तो ये तीन चीजें अलग अलग हैं। हमने कहा प्रॉब्लम हमारी, भाई हमारी प्रायोरिटी ये है, ये पहले कर लेंगे, उसके बाद आगे चलेंगे, तब आगे देखा जाएगा। हमारे पास उस समय देश में क्या है, वास्ट डाइवर्सिटी है जो ऑलरेडी बिखरने को तैयार है। देश हमारा कितना, दस परसेंट पॉपुलेशन भी नहीं होगी पढ़ी लिखी। उसके बाद हमारी पावर्टी, हमारी बैकवर्डनेस, ये प्रॉब्लम हम पहले इनसे जूझ लें, पहले हम इसकी रोटी कपड़ा मकान की प्रॉब्लम सॉल्व कर लें, तब बाकी आगे बातें बाद में कर लेंगे। सो, हमें जरूरी है हमारे सामने कि हम पहले अपना पहले अपना देख लें। लेकिन जब डीपीएसपी आ गए, हमने कहा लाओ डीपीएसपी को अगर इसमें संविधान में डाल ही दिया है तो हमने कैसे क्लासीफाई किया है। हमने क्लासीफाई किया है इनको तीन तरीके से। ये संविधान नहीं कहता है, ये हम लोग कहते हैं। संविधान तो कहता है साहब आपके पास इतनी सारी ड्यूटियां, याद रख लेना, बस यही ड्यूटी है, बस ठीक है, ये वाली ये सब डीपीएसपी है। हमने जब कहा डीपीएसपी पढ़ते समय हमने कहा अरे राम ये तो सोशलिस्टिक नेचर की है। हमने कहा दूसरी वाली पढ़ी, हमने कहा ये तो गांधीयन है, हमने कहा ये तो लिबरल इंटेलेक्चुअल है। अरे ये क्या क्या होते हैं सर? तो सोशलिस्टिक कैसे होते हैं? जो कि सोशलिज्म की भावना, मतलब सबका विकास, सबका ही विकास होना चाहिए और स्टेट जिम्मेदार होगा सारे लोगों को अपलिफ्ट करके उठाने के चक्कर में, ठीक है। गांधी प्रिंसिपल क्या कहता है? प्रोग्राम ऑफ रिकंस्ट्रक्शन, यानी गांधी जी का जो फिलोसफी थी। अब यहां देख लो भैया, गांधी जी की फिलोसफी बात करते हैं। गांधी जी फिलोसफी क्या कहती थी? सर्वोदय, सर्वोदय, सर्वोदय स्टेट। गांधी जी की फिलोसफी और भयंकर थी। गांधी जी तो कहते थे ये मुझे सरकार ही नहीं चाहिए, वो कहते थे stateless society, stateless, stateless society, मतलब कि कोई पॉइंट ही नहीं हो कि जहां पे सरकार, मतलब minimal government, minimal minimal government, कोई कंट्रोल नहीं होना चाहिए सरकार का। जो लोगों के लोकल इश्यूज हैं, जो लोगों की लोकल प्रॉब्लम है, जो भी प्रॉब्लम होगी वो कंसेंसस से सॉल्व होगी, जनता के अपने मत से सॉल्व होगी, जो पंचायत में हो सकता है, लोकल स्तर पे पंचायत हो, कोई भी अपने शहर है तो अपना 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 कोई भी शहर का अपना एमसीडी हो, जो भी चीजें हो, ठीक है। तो लोकल स्तर पे जनता हमारी वो है जिसको अपनी बातें वहां रोजमर्रा की वो समझ में आती हैं। गवर्नमेंट कंट्रोल मिनिमल होना चाहिए, उसके ज्यादा हमें कुछ नहीं चाहिए।
ये तीसरे हुए लिबरल इंटेलेक्चुअल। तो हमने कहा ये क्या है सर, ये वो हैं लिबरल, ये हमारे लिबरल, ये, ये इंटेलेक्चुअल हमारे ये तय करते हैं कि हमारे पास क्या क्या, एक मिनट यहाँ पे हमारा एक पेज मिसिंग है नाउ, ठीक है। तो हमारे लिबरल इंटेलेक्चुअल क्या कहते हैं कि <clears throat> हमारे आगे वाले, हमारे आगे आने वाले समय में कुछ ऐसी भावनाएँ होनी चाहिए जिससे कि हमारा लिबरलिज्म यानी कि हमारा, आ, बड़प्पन दिखे, हमारा आगे आने वाला साइंटिफिक अप्रोच दिखे। सो, हमने क्या किया, हमने तीनों को क्लासिफाई किया। ये याद रखना, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने, हमने बोला कि एक तो हो गए गांधीयन, एक हो गए सोशलिस्टिक, एक हो गए लिबरल इंटेलेक्चुअल, ठीक है। ये हो गए गांधीयन, ये हो गए सोशलिस्टिक और ये हो गए लिबरल इंटेलेक्चुअल। कुछ ऐसे आपको डीपीएसपी दिखेंगे जो डीपीएसपी कॉमन दिखते हैं, जैसे क्या क्या 43, 47 और 48, ये आर्टिकल्स हैं इसमें 43, 47, 48। नाउ ये आर्टिकल्स हैं जो क्या हैं, जो ऐसे दिखते हैं, इन दोनों का मिक्सचर दिखता है, और 48 है जो इन दोनों का मिक्सचर दिखता है। बाकी इसके अलावा जितना भी आप देखोगे 38, 39 और अपना, अ, 43A, 43, ये सारे के सारे ऐसे आर्टिकल्स हैं जो हमारे क्या, जो, जो हमारे क्या है, सॉरी 43 नहीं होगा, 41 होगा, ठीक है। तो ये तो अभी आगे देख लेंगे सोशलिस्ट कितने हैं और अपने, और अपने, और अपने ये वाले कितने हैं। मेन चीज हमें ये याद रखनी है, हमें तीन आर्टिकल याद रखने हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इनको मत भूल जाना। बाकी हमारे जितने भी आते हैं बड़े बड़े हमारे आते हैं, 51 हो गया हमारा, जो भी और, जो भी और चीजें हमारी जितनी भी आती हैं वो सब इधर आ जाती हैं। चलो ठीक है, ये आपको बताना मेरा जरूरी थी कि गांधीयन कुछ कुछ ऐसे आर्टिकल्स हैं जो, जो ऐसे भी दिखते हैं और ऐसे भी दिखते हैं, पर कुछ आर्टिकल्स हैं जो गांधी जी के अपने हैं, जिसमें पंचायत की बात होती है, जिसमें गाँव की बात होती है, जिसमें लोकल लेवल की कॉटेज इंडस्ट्री की बात होती है, तो वो हमारी यहाँ की आ गई, ठीक है, ओके। एक एक करके शुरू करते हैं हमारी क्या क्या होती है। अब क्या क्या है हमारी डीपीएसपी की यूटिलिटी, तो हमने ये तो देख ही लिया कि जब भी डीपीएसपी का जिक्र होगा इसका मतलब है देश की स्टेबिलिटी की बात आ जाएगी, देश की कंटिन्यूटी की सरकार, सरकार की बात आ जाएगी। हमारे जितने भी हमारे डीपीएसपी हैं ये सबके सब fundamental rights को सपोर्ट करते हैं, सप्लीमेंट करते हैं, ठीक है। डीपीएसपी के इंप्लीमेंटेशन होने की वजह से एक ऐसा माहौल हो जाएगा जिसमें कि हमारा full and proper realisation, enjoyment सारा कुछ हो सके fundamental rights का, ठीक है। हमारी क्या क्या political democracy without economic democracy कोई मतलब है इसका? जहाँ पे भाई जहाँ पे भी हमारी पॉलिटिकल डेमोक्रेसी हमारे हमें मिल गई है और हमें कुछ काम करने की, ऑक्यूपेशन की, हमारे पास कुछ पैसे कमाने की आजादी नहीं है, व्हाट्स द पॉइंट, क्या मतलब रह गया उसका? नाउ कुछ ऑपोजिशन है, <clears throat> कुछ ऑपोजिशन होती है जो सर, जो, जो सरकार में नहीं होती है, वो बाहर बैठती है, वो कहती है साहब डीपीएसपी नहीं फुलफिल हो रहा है, तुमने तो बहुत वादे किए थे इलेक्शन से पहले, पूरा करो चलो। तो यानी कि ये इन्फ्लुएंस और कंट्रोल करती है over the operations of the government जो सरकार होती है। अब ये क्रूशियल टेस्ट हो जाता है for the performance of the of the of the government. क्यों? क्योंकि जब इलेक्शन से पहले पार्टियाँ क्या करती हैं, कोई पार्टी हो जब इलेक्शन से पहले क्या करेगी, अपना एक मैनिफेस्टो देगी, कोई नहीं पढ़ता है ना, आप, आपने पढ़ाएगा भी किसी का मैनिफेस्टो, किसी पार्टी का, तो मैनिफेस्टो क्या होता है? मैनिफेस्टो एक वादों की लिस्ट होती है कि हम जब सरकार में आ जाएँगे, अगर इफ एंड व्हेन आपके आशीर्वाद से, तो हम क्या कर देंगे, हम ये उखाड़ के फेंक देंगे, हम वो लगा देंगे, वो चेंज करा देंगे, वो ले आएँगे, वो ये हो जाएगा। इसका मतलब है ये बाद में टेस्ट हो जाता है कि तुमने तो इतनी इतनी वादे कर दिए थे डीपीएसपी वाले, तुम तो इतना कह रहे थे कि हम ये ला देंगे, वो कर देंगे, ये ला देंगे। सो पॉलिटिकल मैनिफेस्टो हमारा फुलफिल हो जाता है जब डीपीएसपी फुलफिल होते हैं, ठीक है, ओके।
नाउ चलते हैं आगे, हमारे कौन कौन से आर्टिकल देखते हैं हम इसमें डीपीएसपी में। तो डीपीएसपी में आने वाला जो पहला आर्टिकल है वो कहता है कि स्टेट कौन है यहाँ पे। स्टेट यहाँ वही है जो फंडामेंटल राइट में जिसका जिक्र है। स्टेट वो है, यानी स्टेट का मतलब है यहाँ पे डेफिनेशन क्या है स्टेट की, कि कोई भी सरकार का अंग, सेंटर गवर्नमेंट, राष्ट्रपति से लेके कोई ऐसा प्राइवेट सर्वेंट, कोई ऐसा, कोई ऐसा आ, जो बैंक में जो गार्ड होते हैं बाहर बैठते हैं, वो गार्ड प्राइवेट सिक्योरिटी होती है, वो तक भी उस समय स्टेट का अंग है। हर कोई स्टेट का अंग है। इसमें जैसा पार्ट थ्री में डेफिनेशन है वैसे ही वैसी पार्ट फोर के लिए डेफिनेशन मानी जाएगी, जो कि डीपीएसपी के लिए। आर्टिकल सैंतीस कहता है पार्ट फोर ए, या नहीं सॉरी, ये पार्ट फोर, ये पार्ट फोर में जो भी है, ये पार्ट फोर में आगे आप जो भी पढ़ने वाले हो, शैल नॉट बी एनफोर्सिएबल, नहीं होगा। जैसा का जैसा आपको आगे दिखने वाला है। इसका मतलब ये नहीं है कि पत्थर की लकीर है। ये बातें हमने खाली लिखी हैं, ये बातें हैं फंडामेंटल, ये बातें फंडामेंटल बिल्कुल है, बिल्कुल मौलिक है, सैद्धांतिक है, इनमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये ड्यूटी होगी स्टेट की to apply these lessons in the, in the, in the policy formation. जब भी policy फॉर्मेशन होगा या प-, जब, या जब भी कोई policy स्कीम कुछ भी बनानी होगी, उस समय पे policy हो, स्कीम हो, कोई वेलफेयर, कोई वेलफेयर अपना फंड हो, कुछ भी हो जाए, हम उसमें लगाते समय, याद करते समय, पढ़ते समय हम उसमें डीपीएसपी याद रखेंगे। डीपीएसपी भले ही एनफोर्सेबल नहीं है, लेकिन डीपीएसपी कामगार है, डीपीएसपी काम करता है। चलो ठीक है, ये सारे के सारे आर्टिकल शुरू हो गए। अभी ये हमने पहला वाला गोला पढ़ना शुरू किया है। पहला वाला गोला क्या कहता है कि हमारे सोशलिस्ट, यानी कि हमारे वो प्रिंसिपल जो कि हमारे जो कि हमारे साम्यवादी होते हैं, समाजवादी होते हैं, ये आपकी बुक में पूरे पूरे मेंशन है। अगर आप कहो तो इनको एक एक करके पढ़ते हैं, वरना इनकी कोई जरूरत मुझे दिख नहीं रही है। ठीक है, इसमें क्या किया, पहला तुम्हारा पहला आर्टिकल क्या है कि प्रमोशन ऑफ वेलफेयर, सबका विकास होना चाहिए। बस स्टेट क्या करेगा, एक सोशल ऑर्डर ऐसा बनाएगा या ऐसा ट्राई करेगा बनाने के लिए जिससे क्या होगा, सबके लोगों का वेलफेयर होगा, सब लोगों का हो रहा है, दैट मींस वो सोशलिस्टिक हो ही गया, हो ही गया। अब आर्टिकल 39 कहता है right to adequate means of livelihood, लोगों को रोजगार का एक एडिक्वेट मींस मिलना चाहिए। और इसके अलावा कुछ ऐसा मटेरियल सोर्स जो भी होगा, चाहे कोई माइनिंग हो, चाहे कोई खनिज हो, चाहे कोई लैंड हो, कोई भी चीज का जो भी, जो भी, जो भी प्रॉपर्टी है, जो भी रिसोर्स है, वो सब में इक्विटेबल बटे। ठीक है, जितना भी कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ है, वो मींस ऑफ प्रोडक्शन है, वो कुछ के, वो कुछ के हाथ में ना रहे, उसके लिए, उसके लिए वो प्रिवेंशन के लिए काम करेगा। Equal pay for equal work, ये सारी वो चीजें हैं जो सरकार अलाउ, जो, जो सरकार फिर काम करती है जिनके लिए फिर, ठीक है। फिर preservation of health and strength of workers and children, सबकी बातें। फिर opportunities for development of children, इनकी बात हो गई। नाउ अगला 39 ए कहता है, ये जितना भी देखो 38, 39, 39 ए जहां लिखा हुआ है, दैट मींस ये अमेंडमेंट के द्वारा ऐड किया गया है। और अमेंडमेंट कब आया था ये 1987 में, ये वाला, ठीक है। क्या है अमेंडमेंट? अमेंडमेंट ये कहता था जैसे ही 39 ए डाला गया, मतलब कि अब राज्य के ऊपर, यानी अब राज्य यहाँ पे इंडिया भी है, राज्य यहाँ पे यूपी भी है, ठीक है, स्टेट की बात हो रही है, राज। नाउ स्टेट क्या करेगा, प्रमोट करेगा इक्वल जस्टिस, यानी किसी को जस्टिस ज्यादा नहीं, किसी को जस्टिस कम नहीं, सबको बराबर जस्टिस। दूसरी बात, जो भी गरीब है, जो भी ऐसे सेक्शन है जो बेचारा पहुंच नहीं पाता है कहीं ऊपर लड़ाई करने अपनी, उसको क्या देंगे, फ्री लीगल एड।
मतलब कि मुफ्त में उसको कोई भी, कोई भी उसको, कोई भी, कोई भी उसको विधि वाली अगर कोई दिक्कत आ रही है, लॉयर चाहिए उसको लॉयर मिलेगा, उसको कुछ और अगर हेल्प चाहिए, कोई डॉक्यूमेंट चाहिए, कराएंगे उसके लिए। इसके लिए क्या बनी, लीगल सर्विस अथॉरिटी बन गई है, ठीक है, ओके। अगला है आर्टिकल 41 राइट टू वर्क, कि हमारा अधिकार है लोगों का, एजुकेशन है लोगों का, अधिकार है काम करना, अधिकार है पब्लिक असिस्टेंस काम है भैया, ये देखो ये भी चाहिए लोगों को, ठीक है। जैसे हमने क्या बनाया, रूरल, ये जो, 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 जो हमारी नरे, जो हमारी नरेगा जो योजना चलती है वो इसी के लिए है कि कई लोगों के पास रोजगार का काम का अवसर नहीं है, उन लोगों के पास ये भी नहीं है कि हम कहाँ जाएं, कौन से शहर में जाके काम कर लें। तो नरेगा योजना है, ये कहती है आपको 180 दिन तो काम देंगे ही देंगे हम, साल के आधे दिन हम आपको काम दे रहे हैं, ठीक है, आप काम करिए। नाउ आर्टिकल 41 कहता है, नहीं सॉरी, आर्टिकल 42 कहता है कि ये just and humane working condition, यानी राज ऐसा ट्राई करेगा कि जो, कि जो भी, कि जो भी काम हो, जो भी जगह हो काम करने की, ये जो वर्क प्लेस, ये ह्यूमन जगह हो, इंसानियत की वाली जगह हो। ये नहीं कि 18 घंटे काम कर रहे हो आप, छह, छह घंटे खाली गए अपने कमरे पे जाके सो के वापस फिर काम पे लग गए, ये नहीं होगा। आठ साढ़े आठ घंटे नौ घंटे की नौकरी होगी। उसके अलावा हम क्या करेंगे, हम ये भी गारंटी देंगे कि मैटरनिटी रिलीफ, अगर महिलाएं, अ, देखो अगर प्रेग्नेंट हैं जो भी है, तो फिर उनको फिर छुट्टी मिलनी चाहिए। उसी के देखो एवज में फिर क्या आया, मैटरनिटी बेनिफिट्स एक्ट आया, इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट आया, ये सारे एक्ट बनाई है सरकार ये याद रखते हुए। तो आर्टिकल भी लिखा है ऊपर, नीचे उसका ये, ये अपना, अ, एग्जाम्पल के तौर पे हमने कोई उसका एक एक्ट भी लिखा हुआ है। जैसे यहाँ पे क्या है, nationalisation of 14 leading commercial bank जब हुए थे, इसका मतलब है हमने सरकार ने आर्टिकल 38 फुलफिल किया था वो उस समय। चलो ठीक है, आर्टिकल 43 ए ये जोड़ा गया अमेंडमेंट के द्वारा, यानी कि ये, ये तो यानी कि ये जोड़ा गया इंदिरा गांधी द्वारा, और ये इंदिरा गांधी जी ने जोड़ा था कि वर्कर्स का पार्टिसिपेशन होगा इंडस्ट्रीज के मैनेजमेंट में, वर्कर यूनियन, ये लोग आ गए। नाउ आर्टिकल 47 की बात, ये, तो ये, ये अपनी बात करता है कि स्टेट की ड्यूटी ये होगी कि level of nutrition, standards of living and improve कर दो पब्लिक कोई भी हेल्थ, हर जगह से हॉस्पिटल बनाओ, खाने पीने की जगह अच्छी हो, साफ सफाई हो, सब कुछ हो, ये मेंशन हो रहा है। आगे बढ़ो, ये गांधीयन फिलोसफी है। ये क्या कहती है साहब, मेरा भारत गांव बसता है। गांधी जी का एक ही उद्देश्य था, विलेज की बात करो मुझसे, मैं कोई भी, मैं कोई भी गवर्नमेंट की मैं बात ही नहीं करता। इकलौते, अ, फ्रीडम फाइटर थे हमारे राष्ट्रपिता हमारे, जो संविधान सभा के मेंबर भी नहीं थे, उनका मतलब ही नहीं था। उन्हें कह रहे थे मैंने आजाद अब हो गए आजाद, मेरा इस समय वैसे ही दिमाग खराब है क्योंकि पाकिस्तान इंडिया दोनों बढ़ गए। तो इन्होंने कहा कि मेरा, मैं तो अपने, मैं तो अपने लोकल लेवल की बातें करूंगा, मुझे खाली उतनी बातें आती हैं। 43 का सेकंड पार्ट भी है, सेकंड पार्ट ओनली ये आता है गांधी फिलोसफी में, ठीक है, ओके। ये क्या कहता है, कॉटेज इंडस्ट्री बना दो, मतलब कि छोटे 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 गांव जिलों में अपना अपना, अ, लोकल लेवल पे अपनी इंडस्ट्री। हमारे गांव, हमारे गांव क्या थे पहले, पहले थे सेल्फ रिलायंट थे, सेल्फ सफिशिएंट थे। ये गांव अपने आप से अपनी खेती बाड़ी, अपना सारा दूध दही, अपना काम, अपना स्कूल, अपना गुरुकुल सब कुछ कर लेते थे गांव। लेकिन हमारे सारे फिर चेंज हो गए, सब कुछ बदल गया। तो हमने फिर क्या क्या किया, हमने उसको फुलफिल करने के लिए थोड़ा बहुत ट्राई किया। हमने Khadi and village industries commission हमने बनाया, फिर नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन बनाया हमने, ठीक है, ट्राई हमने बहुत कुछ किया। फिर कोऑपरेटिव सोसाइटीज ये जोड़ा गया, ये भी है लोगों के लिए। इसकी वजह से कौन सा एक्ट पारित किया हमने, multi state cooperative societies act, ये बनाया हमने, ओके।
Education and economic interest of S C S T and weaker section. तो गांधी जी ने इनकी बात करी थी हमेशा से, गांधी जी ने कहा ये भी होने चाहिए, ठीक है भैया। इसके लिए हमने क्या बनाया, प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटीज एक्ट, ये, ये ला दिया हमने। ओके, अगले आगे चलो, prohibit the consumption of intoxicating substance, यानी कि कोई भी लिकर, कोई भी कोई भी ड्रिंक, कोई भी ड्रग्स, ये चीजें जिनसे कि नशा होता है, जिनसे कि, अ, इंजूरियस होती है हेल्थ के लिए। तो हमने फिर कई सारे उसके लिए फिर हमने एक्ट बनाए, एफएसएसआई का रेगुलेशन बना दिया, एक्साइज डिपार्टमेंट बना दिया हमने, हमने नारकोटिक्स डिपार्टमेंट बनाया पूरा, एनडीपीएस एक्ट बना दिया हमने अलग से। चलो हमने सब कुछ बनाया। नाउ 48 का फर्स्ट पार्ट कहता है कि organisation of agriculture and animal husbandry, scientifically use करो, बढ़िया बढ़िया चीजें लेके आओ, laws to prohibit the slaughter of cow also, ये भी याद रखना है। तो हमने कहा ये सब बातें गांधी जी की बोली हुई थी, मानेंगे इन चीजों को। नाउ लिबरल इंटेलेक्चुअल, ये आर्टिकल्स हैं वो जो आगे आने वाले भविष्य को सुधारने वाले हैं। यूसीसी करेक्ट, ठीक है, डीपीएसपी में है ये। एवरी चाइल्डहुड केयर, जो भी हर, जो हर बच्चे को अर्ली चाइल्डहुड केयर मिलेगी, अगर वो बच्चा छोटा है, अगर वो बच्चा एकदम एकदम बच्चा है, वो छह साल से छोटा बच्चा है, उसमें कहाँ उसमें कुछ बोलने खाने की दम है। तो हमने क्या किया, राइट टू एजुकेशन एक्ट बनाया 2009, जिसके तहत हमने बोला कि अगर बच्चा छह से छोटा है तो उसको मिलेगा अच्छा हेल्थ केयर मिलेगी, उसको, उसको जो भी है उसको एजुकेशन हम ट्राई करेंगे पूरा दिलवाए। और छह से चौदह का है तो, तो राइट टू एजुकेशन है ये कंपलसरीली, लेना ही पड़ेगा तुम्हें एजुकेशन, वहां ऑप्शन नहीं है कि मन हो तो नहीं करेंगे जो, नहीं पढ़ना पड़ेगा बेटा। नाउ इसके बाद आर्टिकल 48, 48 का सेकंड पार्ट कहता है कि ऑर्गेनाइज करो एग्रीकल्चर को, एनिमल हस्बेंड्री को on modern and scientific lines, आगे आने वाले भविष्य के लिए तैयार करो, क्लाइमेट रेजिलियंस हमें याद रखना है। Now protection and improvement of environment, safeguarding of forest, everything, सारी चीजें हमारी वाइल्ड लाइफ सब कुछ। तो इसके लिए हमारे कितने सारे एक्ट आए, फिर उसके बाद वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आ गया हमारा, फिर उसके बाद हमारा कोई भी फॉरेस्ट एक्ट आ गया हमारा, सारी चीजें आ गई। नाउ 49 कहता है मॉन्यूमेंट्स को बचाना है, हिफाजत रखनी है, नेशनल इंपॉर्टेंस के जो जो हमारे हेरिटेज है हमारी उन सबको याद रखना है। तो हमारा क्या क्या बना, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, ये, ये हमारा बन के रेडी हो गया, ठीक है। जुडिशरी को एग्जीक्यूटिव से हमेशा सेपरेट रखना, ये भी भूलना मत, ये आर्टिकल 50 कहता है। इसके लिए हमने क्या किया, सीआरपीसी बना दिया। सीआरपीसी क्या करता है, सीआरपीसी एक ऐसी हमारी संहिता है, अब तो ये चेंज हो गई और अब चेंज हो गई, दूसरी बन गई है, दूसरी क्या बनी है जरा आप बताओगे तो ठीक है। फिर हमने क्या किया, सीआरपीसी बनाई थी, हमने यही तय किया था कि कैसे कोई अपराधी के साथ या कोई अगर दोषी है या कोई अगर देखो अगर देखो अगर अगर वो अभी तक दोषी है, आ, ये अगर नहीं उस पर बस खाली आरोप लगा हुआ है तो वो आरोपी है, तो उस आरोपी को ट्रीट कैसे करेंगे, उस आरोपी को कहाँ पेश करेंगे, कैसे पेश करेंगे, जुडिशियल कस्टडी में कब जाएगा, उसका बयान कैसे दर्ज होगा, किस कंडीशन में दर्ज होगा, कौन दर्ज करेगा, वो सब बातें वो सीआरपीसी में लिखी होती हैं। तो सीआरपीसी इंश्योर करता है कि जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव दोनों अलग अलग काम करें, एग्जीक्यूटिव खाली सजा के लिए ट्राई करे और जुडिशरी सजा दे या ना दे वो अलग बात है, तो दोनों के दोनों सेपरेट रहते हैं। आर्टिकल इक्यावन लास्ट वाला ये कहता है कि हमारे जितने भी इंटरनेशनल पीस है, जितना भी हमारे पूरे, जो भी हमारे पूरे इंटरनेशनल हमारे मैटर हैं सारे, उसको स्टेट संभाल के रखेगा, चाहे पार्टी सरकार किसी की भी हो। कुछ ऐसे डीपीएसपी हैं जो आपको मिलेंगे बाहर, ये पार्ट 16 पार्ट 17 में लिखे हुए हैं। ये क्या है कि एससीज एंड एसटीज टू सर्विसेज, इनके क्लेम्स, एससीज और एसटीज का क्लेम है सर्विसेज में, यानी आरक्षण की बात है, तो ये डीपीएसपी के बाहर की बात है, लेकिन सरकार इनको भी लागू रखती है, सरकार इनको भी अलाउ करती है। फिर मदर टंग में इंस्ट्रक्शन, मदर टंग में पढ़ाई कैसे होगी, तो ये 350 ए आर्टिकल जोड़ा गया था पार्ट 17 में। इसमें बोला गया था कि अगर बच्चे का जो भी, जो भी उसकी मदर टंग है, जिसमें जो, जो बच्चा जैसे बड़ा हुआ है, बच्चा जनरली इंग्लिश, हिंदी और वर्नैक, ये तीन लैंग्वेज तो जानता ही जानता है, ठीक है।
वर्नाक्युलर अपनी अपनी तो इसकी तो उसकी मान लेते हैं एक कोई अगर तेलुगु बच्चा है, अगर वो काकीनाडा में, कड़प्पा में अगर पैदा हुआ है आंध्रा में, तो वो तीन लैंग्वेज तो हर हाल में जान ही जाएगा, इंग्लिश, हिंदी और अपना वर्नैक। सो अब तीन लैंग्वेज हो गई हैं। अब हिंदी के लिए सेंटर ने बोला हुआ है संविधान में ही कि हम एक आर्टिकल डाल रहे हैं, ये आर्टिकल है शुरू का आया हुआ आर्टिकल 351, जो कहता है कि क्या होगा हिंदी का प्रमोशन के लिए आप बात करना। इसके लिए एक हमारा हिंदी के लिए पूरा एक आयोग भी होता है जो हर पाँच साल में आता है, वो ये देखता है कि हिंदी का डेवलपमेंट कितना हो गया है। हमारा इस तीन सौ इक्यावन कहता है कि हमारे के जो के, के जो राष्ट्रपति होंगे वो ये भी ट्राई करेंगे कि हमारे संविधान का, हमारे सारे एक्ट्स का कॉन्स्टिट्यूशन हो, कॉन्स्टिट्यूशनल हो, जितने भी टेक्स्ट, कॉन्स्टिट्यूशनल टेक्स्ट हो गया, कोई लॉ हो गए, कोई भी चीज हो गए, उसका हिंदी ट्रांसलेशन बिल्कुल हो जाए, करेक्ट हो, बिल्कुल अप्रोप्रिएट हो ट्रांसलेशन, ठीक है, ओके। नाउ इसका जो जो डीपीएसपी इतनी बार हम पढ़ रहे हैं, क्या मतलब रह गया इनका डीपीएसपी का? आप देखो जरा इन्होंने क्या क्या बोला है। सब हमारे जितने केटी शाह हो गए, हमारे टी कृष्णमाचारी हो गए, हमारे सारे लोग, हमारे देखो इवन हमारे केसी वेरे साहब, केसी वेरे साहब ब्रिटेन के थे, बड़े बहुत बहुत बड़े जूरिस्ट थे। तो इन्होंने कहा कि कैसे सोचा है आपने, इवोर जेनिंग भी कह रहे हैं, मतलब आपने लिख दिए, ऐसा लग रहा है एक डस्टबिन ऑफ सेंटिमेंट्स कि सब होना चाहिए, अच्छा है, जब तक चीजें जस्टिशिएबल नहीं है, क्योंकि ये नॉन जस्टिशिएबल है, दैट मींस आपने सिटीजन्स को दिया और ले लिया, ये कर दिया आपने, ये नहीं होना चाहिए। हम कहते हैं कुछ, हम कहते हैं कुछ प्रिंसिपल जो आपके हों वो जस्टिशिएबल तो होते। आप यहाँ पे देखो हमारे टी, तो हमारे टी, तो हमारे टी कृष्णमाचारी जी ने बोला कि क्या है ये, ये सब क्या है, इतना बस बोलने में सुनने में अच्छा लग रहा है, ये बस कहने का नहीं है। हमारे देखो केटी शाह साहब ने क्या बोला कि ये ऐसा लग रहा है डीपीएसपी कि ये चेक दिया गया है बैंक को और बैंक पैसा तब देगी जब बैंक के पास पैसा होगा, मतलब ये <laughs> cheque on bank payable only when the के जब बैंक पे रिसोर्सेज हो, बैंक पे पैसा हो, मतलब ये एम्स और एस्पिरेशंस का ही मैनिफेस्टो है, दैट्स इट, इसमें ज्यादा और दम नहीं है। ये डीपीएसपी ने कहा, ये डीपीएस, ये, ये डीपीएसपी के, के लिए बोला गया। अंबेडकर जी ने कहा बेटा अच्छा इसलिए डाले हैं बस मैंने ऐसे सुनने के लिए, मैंने अभी बताता हूं मैं। लेकिन डीपीएसपी का फंक्शन है अपना, पर डीपीएस, पर डीपीएसपी का जो का, का जो क्लासिफिकेशन है, का जो, का जो एन्यूमरेशन है, का जो सिद्धांत है, वो कुछ क्लैरिटी नहीं दे पाया। तो क्या है कि मतलब क्लैरिटी नहीं है, कोई, कोई देखो सरकार की अकाउंटेबिलिटी नहीं है। अब लेकिन यहाँ पे अंबेडकर जी का कहना है, मैं देखो अकाउंटेबिलिटी कैसे तय कर रहा हूँ, ये है अकाउंटेबिलिटी, ये रही अकाउंटेबिलिटी। कैसे नहीं अकाउंटेबिलिटी? बिल्कुल है, मतलब जैसे ही इलेक्शन होंगे सरकार जाएगी जनता के सामने वापस, जनता के सामने जाके कहेगी मालिक वोट दे दो, जनता कहेगी कहाँ कैसे वोट देते हैं, इधर आओ जरा पहले बात सुनो पूरी और बात बताओ पूरी कि तुम लोग, कि तुम तो कह रहे थे डीपीएसपी लागू करा देंगे, यूसीसी हो जाएगी, ये हो जाएगी, का क्या सब हो गया। तो सब यहाँ ये होता है टेस्ट अकाउंटेबिलिटी सरकार का। अब हमारे यहाँ पे कुछ लॉजिकल मैनर में अरेंज नहीं है, लिख तो दिए हैं, काफी अच्छे हैं, बातें जरूरी थी लिखनी, लेकिन अब कोई लॉजिकल नहीं बना उसमें, कोई मैनर, कोई उसका ऑर्डर नहीं बन पाया, वो अलग बात है। चलो जो प्रिंसिपल्स आए हैं वो रिएक्शनरी लगते हैं, ऐसा लगता है कि कोई इवेंट हुआ था, उस इवेंट के रिएक्शन में, उस इवेंट के आ, अगेंस्ट उस इवेंट को काउंटर करने के लिए कुछ डीपीएसपी जोड़े गए। अब ये जिनका अभी, अभी ये इनका इन्यूमरेशन भी इन्होंने बोला कि कुछ नहीं दिख रहा है, गांधी एंड सोशलिस्टिक दोनों सिमिलर से लगते हैं कभी-कभी, क्लैरिटी नहीं है कि चाहते क्या हो, मतलब क्या एग्जैक्ट वर्डिंग क्या है, डीपीएसपी कब कर पाएगा, कैसे हो पाएगा। डीपीएसपी लागू करवाने के लिए कुछ कुछ, कुछ कुछ प्रॉब्लम है। कैसे? उनतालीस, जो उनतालीस बी और सी है, ये उनतालीस बी और सी क्या है? ये उनतालीस बी और सी बड़े तगड़ी चीज है। ये कहती है कि जरा हमारी बात सुनो। उनतालीस बी और सी कहता है कि स्टेट शैल करेगा ही करेगा, क्या? In particular purposefully direct its policy toward securing, क्या करने के लिए, that the ownership and control of the material resources of the community are so distributed so as to best serve the common good. और थर्टी नाइन सी क्या कहता है कि state shall direct its policy, क्या करने के लिए कि operation of the economic system जो है ऐसा नहीं हो जाए कि कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ जो है कुछ के हाथ में रह जाए, मींस प्रोडक्शन कुछ के हाथ में रह जाए। अब ये बात आप समझो, उनतालीस बी और C can be given precedence over article चौदह। फंस गए। आर्टिकल चौदह मतलब क्या है? सब बराबर है, तो यानी आर्टिकल चौदह फंडामेंटल राइट हमारा मारा गया बेचारा। फंडामेंटल राइट जो कहता है कि राइट टू इक्वालिटी है, आजादी है बोलने की, लिखने की, कहने की, तो ये डीपीएसपी का क्योंकि पार्ट नहीं है, और डीपीएसपी को पूरा करने के लिए कोई अगर आर्टिकल, कोई, कोई अगर, कोई अगर सरकार क्या करे, नेशनलाइज कर दे कोई बैंक को या कोई, या कोई इंडस्ट्री को, या ऐसा हो जाए नेशनलाइजेशन होने लगे और बैंक हो चाहे कोई फैक्ट्री हो चाहे कोई अपना इंडस्ट्री हो, कुछ भी हो सकता है जो सरकार कह दे कि नहीं, अगर ये कुछ के हाथ में चला गया, प्राइवेट के हाथ में चला गया, तो दो तीन लोग ही अमीर हो जाएंगे, बाकी सब गरीब रह जाएंगे। इस मामले में सरकार फिर काम करेगी इसके लिए, ठीक है। सरकार जब काम करने निकलेगी, क्या उस समय किसी के आर्टिकल चौदह का उल्लंघन नहीं हो रहा होगा? बिल्कुल हो रहा होगा। सरकार किसी, किसी का सामान ले रही होगी, सरकार किसी को काम नहीं करने दे रही होगी। सरकार बोलेगी कि उस काम, देखो तुम एटम बम तो नहीं, एटम बम तुम नहीं बनाओगे, एटम बम खाली हम बनाएंगे, सरकार बनाएगी। ऐसे में क्या कोई ये बोल सकता है कि मेरा आर्टिकल चौदह वायलेट हो गया या मेरा आर्टिकल उन्नीस वायलेट हो गया, मैं तो काम, मैं तो काम करना चाह रहा था, मुझे काम नहीं करने दे रहे, तो नहीं नहीं ये नहीं होने देंगे। तो इसका मतलब है कि सरकार कभी कभी तो काम ऐसा ढूंढती है कि भैया हम नहीं, हम, हम आपको नहीं दे सकते। जो इंडियन रेलवे का टिकट है वो अभी इंडियन रेलवे ही देती है, वो रिलायंस इंडस्ट्री नहीं दे सकती है। हाँ, आईआरसीटीसी के माध्यम से, पेटीएम, गूगल पे के माध्यम से आप टिकट को रिजर्व करा सकते हो, लेकिन टिकट बेच कौन रहा है, एग्जैक्ट टिकट कौन बेच रहा है, वो रेलवे ही बेच रही है, क्योंकि हम उसको किसी प्राइवेट के हाथ में नहीं देने वाले हैं। हम प्राइवेट, आ, ऐसे प्लेटफॉर्म बना दिए हैं जो प्लेटफॉर्म वहां टिकट खरीद के आपको पकड़ा दे, ये हो सकता है, ठीक है। लेकिन ये नहीं हो सकता है कि आप सोचो कि अरे लाओ आज तो मेरा है, आज तो आज से तो टिकट के इंडियन रेलवे की जगह उस पर लिखा जाएगा रिलायंस रेलवेज, नहीं, ये नहीं हो सकता। चलो ठीक है, fundamental rights में और डीपीएसपी में कुछ कुछ समानता भी है। कैसे? पहली बात तो उधारी की है, ये समानता है पहली बात तो। <laughs> हमने फंडामेंटल राइट कहां से लिए हैं जरा बताना, और ये कहां से लिए हैं बताना। नाउ दोनों के दोनों क्या करने के लिए लिए हैं? हमने लिए हैं ताकि इंक्लूसिव और इक्विटेबल ग्रोथ हो पाए देश की।
इंक्लूसिव भी हो मतलब सबका विकास हो, और इक्विटेबल हो कि जिसको जितना विकास चाहिए उतना मिल जाए, बस। Backed by broader constitutional provisions. जब भी फंडामेंटल राइट और डीपीएसपी की बात हो तो याद रखना कुछ कुछ ऐसे एक्ट होंगे जो कि इस, जो कि एक्ट क्या कर रहे होंगे, इन हमारे इन, इन हमारे संवैधानिक प्रोविजंस को फुलफिल कर रहे होंगे। चलो ठीक है, ये दोनों क्यों हैं? Both are critical for strengthening the democratic setup. हमारे देश का डेमोक्रेटिक सेटअप बरकरार रह जाए इस बात के लिए, और जुडिशरी के लिए गाइडिंग लाइट है, ताकि कोई एक्ट को, कोई कानून को, कोई bylaw, rules, regulation, order, executive कुछ भी हो उसको चेक करना हो तो सरकार, सॉरी, तो कोर्ट हमारी क्या करे, कोर्ट ये देख ले कि डीपीएसपी या फंडामेंटल राइट में किसका वायलेशन या किसका फॉलो हो पा रहा है, बस चेक हो जाएगा। चलो आगे, अब ये देखो आप, जब भी फंडामेंटल राइट डीपीएसपी की लड़ाइयां हुई हैं, क्योंकि हुई तो हैं काफी सारी, अभी हमने पीछे बात करी नेशनलाइजेशन हुआ तो लोग परेशान हो गए, आजाद हुए हैं तुरंत केस पहुंच गए सुप्रीम कोर्ट में। उन्नीस सौ बावन चंपकम दोरईराजन केस, यहां पे सुप्रीम कोर्ट में केस गया, कोर्ट ने कहा कि अरे बाप रे बाप, तुम तो लड़ाई शुरू हो गई यहां। तो लड़ाई क्या है कि फंडामेंटल राइट, F sorry P लिख दिया, एफ आर एंड डीपीएसपी, ये इनमें कौन किसको पूरा करने के लिए क्या मारा जाएगा, क्या छोटा भाई माना जाएगा, क्या बड़ा भाई माना जाएगा। तो कोर्ट ने कहा कि जितने फंडामेंटल राइट हैं they are superior over DS, over DPSP, मतलब आर्टिकल 14 से लेके आर्टिकल 35 तक जितने भी आर्टिकल आप पाओगे ये बड़े भाई हैं, ये पार्ट थ्री मतलब पहले लिखे गए हैं तो ये पहले हैं। हाँ, F R can be amended to give effect to DPSP, ये हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, लेकिन फंडामेंटल राइट ऊपर है माम, चलो ठीक है, यानी कि यहां पे क्या हुआ, फंडामेंटल राइट वन, डीपीएसपी जीरो, ठीक है। अब चलो आगे आ, आगे वाला केस आया उन्नीस सौ उन्नीस सत्तावन में केरला एजुकेशन बिल। अब सरकार ने कहा यार हम तो परेशान हो रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ बोला अरे बाप रे रुक जाओ रुक जाओ, ये ज्यादा हो जाएगा, ऐसे नहीं करेंगे, हम यहाँ बना रहे हैं डॉक्ट्राइन ऑफ हार्मोनियस कंस्ट्रक्शन, मतलब कि यहाँ क्या है, हम कह रहे हैं कि अब दोनों दोनों बराबर रखो आप, ऐसा सिचुएशन ही नहीं आए जिसमें कॉन्फ्लिक्ट हो जाए while enforcing fundamental right and DPSP, ठीक है। आगे बढ़े, हमने कहा लो Golaknath case the greatest case, बड़ा केस है। कोर्ट ने कहा F R can not be abridged, fundamental right जो है ये फंडामेंटल राइट सैक्रोसैंक्ट है, fundamental right are absolute in nature. ये एक्चुअली जो केस था ये यूएस के सुप्रीम कोर्ट को ध्यान में रखते हुए हमने दे दिया था, और यूएस के सुप्रीम कोर्ट में फंडामेंटल राइट्स और एब्सोल्यूट दे दिया तो दे दिया। फंडामेंटल राइट है आपके, मौलिक अधिकार है आपके, कोई आपसे छीनने वाला कोई पैदा नहीं हुआ जो आपसे ले सके। अब ये वाला केस में सरकार फंस गई। अब देखो समय देखो कौन सा है, सिक्सटी सेवन, अभी छिहत्तर आने वाला है, नाइनटी सिक्स, देखो नाइनटीन सेवेंटी सिक्स आएगा अभी, उसके पहले ही बड़ा धमाका हो गया। बड़ा धमाका क्या हुआ, केशवानंद भारती जजमेंट। केशवानंद भारती जजमेंट में बोर्ड, हम तो हमारे कोर्ट ने कह दिया कि पार्लियामेंट जो चाहे कर ले, जिसका जो मन करे कर ले, वो कोई भी संविधान के किसी भी पार्ट को ऊपर नीचे उठा के पटक दे, फर्क नहीं पड़ता है, एज लॉन्ग एज संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर को, को, को कुछ नहीं हुआ है, संविधान का जो मूल भावना है वो छोड़ देना बस। तो सरकार ने कहा मूल भावना क्या है कि ये हमें ही पता है बस खाली, कि तो बता दो क्या है, वो हम तब बताएंगे जब आप कोई उल्टा सीधा काम कर दोगे। तो हम सरकार बोली यार ये तो यार अभी ये क्या कर दिया यार, अभी तो यार बात करी थी, अभी आप बता नहीं रहे। फिर हुआ 73 के बाद 1976, इसमें क्या हुआ? मर्डर हुआ। किसका? संविधान का। 76 में मर्डर हो गया संविधान का, ऊपर से नीचे तक संविधान को उलट से पलट से ये से पलट वो पलट, और नया संविधान प्रकट हो गया। ऐसा हुआ। मतलब फोर्टी सेकंड को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन इसीलिए कहते हैं क्योंकि संविधान में इतना ज्यादा चाकू घोपे गए, इतना ज्यादा चीजें वहाँ से निकाल के कुछ नई चीज डाली गई कि अब वो लग ही नहीं रहा वो संविधान वो, वो था पुराना वाला। छिहत्तर मिनी कॉन्स्टिट्यूशन आ गया यहाँ पे। इसके बाद अठहत्तर, 1978, फिर मिनर्वा मिल्स केस ये हुआ। कोर्ट ने कहा अभी समझाया था तुमको यहाँ पे, तुम फिर नहीं मान रहे। कोर्ट ने कहा कि एक कानून जो है जो पार्लियामेंट द्वारा बनाया गया है अंडर आर्टिकल कोई भी हमारे ये जो, जो थर्टी वन सी, ऐसे में क्या होगा, ये कैसे होगा, ये तब, ये तब प्रोटेक्टेड होगा only if it is made to implement DPSP. यानी कि अभी हमने आपसे बात करी थी, हम कह रहे हैं अगर आपको जरा भी डाउट आ रहा है थर्टी नाइन बी और सी और थर्टी वन सी के चक्कर में, हम बात करेंगे आपसे। क्या बात करनी है, तो यहाँ पे कोर्ट ने कहा अगर पार्लियामेंट कोई कानून लेके आई, मान लेते हैं कोई भी कानून है, कानून क्या है, फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट ले आते हैं, चलो ठीक है फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट की बात कर लेते हैं। इस अमेंडमेंट के दौरान जो भी कोई नए एक्ट आए होंगे, कुछ भी नया कांड हुआ होगा, तो ऐसे केस में थर्टी वन सी का अगर वायलेशन या थर्टी वन सी को इंप्लीमेंट आप करवाना चाह रहे हो, तो कोर्ट ने कहा अगर एक कानून आया है जो पार्लियामेंट ने बनाया है जिससे कि आर्टिकल थर्टी वन सी को हमने इंप्लीमेंट किया है किसी तरह, अच्छा, या थर्टी वन सी की वजह से वो कानून आ पाया है, तब क्या होगा, दैट कानून वो हम उस, हम उस कानून को तब इजाजत देंगे बने, बने रहने की, जिंदा रहने की, जब तक कि वो आर्टिकल उनतालीस बी और उनतालीस सी का वायलेशन नहीं कर रहा हो। ठीक बात है। नाउ थोड़ा फोन साइलेंट कर लूं, एक मिनट रुक जाना बस। हाँ फोन साइलेंट हो गया, चलते हैं आगे कहानी। अब ये देखते हैं हम पूरा कि ये थर्टी नाइन बी और सी वाला चक्कर क्या है। तो थर्टी नाइन बी और सी का चक्कर ऐसा नहीं है। फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट जो हमने बात करी यहाँ पे, फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट में काफी सारा बदलाव हो गया, ऊपर से नीचे तक तहलका हो गया। क्या हो गया, उनतालीस डाला गया पहले तो संविधान में। उनतालीस क्या कहता है, उनतालीस कहता है secure opportunities for the healthy, ये सब, ये सब बच्चों का पूरा विकास हो जाए, अच्छा लग रहा है तो बात सही है। थर्टी नाइन ए कहता है इक्वल जस्टिस और free legal aid to poor, ये भी अच्छा लग रहा है। फोर्टी थ्री ए कहता है to take steps to secure the participation of workers, ठीक है, ये भी अच्छा लग रहा है। फोर्टी एट ए कहता है कि लोगों का पूरा पूरा ध्यान होना चाहिए, सरकार का ध्यान होना चाहिए कि हमारा एनवायरनमेंट, हमारा देश का डै-, सारा जो हमारा फॉरेस्ट है, वाइल्ड लाइफ है, वो बचा रहे, हिफाजत हो, सब कुछ अच्छा कुछ। हमने कहा बहुत बढ़िया, तो दिक्कत क्या है? दिक्कत है कि इसके साथ साथ जो और, जो, जो और स्ट्रक्चर में छेड़छाड़ हुई थी, अच्छा ठीक है जी, स्ट्रक्चर में छेड़छाड़ हो गई, ये कैसे हो पाई, नए नए वर्ड डाल के, वर्ड हटा के, तो आर्टिकल, तो जो, तो जो आर्टिकल अड़तीस है ये कहता है, आर्टिकल अड़तीस एडेड वन मोर डीपीएसपी, क्या जोड़ा गया, which requires the state to prioritise क्या करने, सॉरी, टू मिनिमाइज क्या करने के लिए कि देश में जो, जो इनइक्वालिटी है वो कम हो जाए, इनकम स्टेटस में जो, जो भी हो जाए। अच्छा तो लग रहा है ये, ठीक है। तो ये सरकार ले तो आई डीपीएसपी को फुलफिल कराने के लिए। छियासी में भी आ गया, दो हज़ार दो में चेंज आ गया, जिसमें क्या हुआ, अ, कि राइट टू एजुकेशन, ये क्या है, it is amendment R T E, ठीक है। और ये क्या है, नाइनटी सेवन सी ए, क्या है ये, co-op societies, co-op societies, सरकार इन दोनों को फुलफिल कराने के लिए भी दो दो बार अमेंडमेंट लेके आई संविधान में। ठीक है, अब अमेंडमेंट हो गए हैं। अमेंडमेंट होने के बाद कोई और भी एक्ट आते गए आते गए आते गए। क्या क्या है देखो, इकसठ में आया था मैंने जो हमारा मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट, जिससे कि क्या होगा, कुछ बच्चे जब पैदा होते हैं तो उनको कई सारी दिक्कतें होती हैं। शुरू में नवजात शिशु को केयर देने के लिए मम्मियों को छुट्टी मिलेगी क्या, इतने महीने की, इतने महीने की, जितना अलग अलग हो, ठीक है, ओके। नाउ इसमें अमेंडमेंट भी आ गया 2017 में, चलो ठीक है। हमने बात करी कि यार ये तो जरूरी है, इंपॉर्टेंट था। अब MG NREGA scheme, MG NREGA, N R E G S, N R E G S, ये है। ये स्कीम क्या कहती है? ये स्कीम कहती है कि हमारे जितने भी हमारे देश में रूरल वर्कर्स हैं उनको रोजगार की गारंटी होगी, उनको रोजगार यानी काम करने की गारंटी होगी, मनरेगा की उनको दिहाड़ी मिले करेगी। इसके अलावा कुछ और जो डीपीएसपी बातें हैं वो डीपीएसपी की बातें अभी भी डिबेट में चली रही हैं। क्या यूसीसी जाने कब लागू होगा और लिकर प्रोहिबिशन कब होगा और बैन <coughs> बैन ऑन लिकर या वेंडर ऑन हाईवेज, जो ये सुप्रीम कोर्ट ने किया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि हाईवेज के आसपास, क्योंकि हम देखते हैं इंटॉक्सिकेशन की वजह से क्या होता है, कई सारी जानें चली जाती हैं नशे में, तो हाईवेज के पास शराब की बिक्री नहीं होनी चाहिए। अच्छा ठीक है, आगे चलो। अब ऐसे कुछ देखो आप, जो थर्टी वन सी और thirty one A B C thirty nine इनकी लड़ाई है, ये क्या है? सेविंग थर्टी वन ए क्या है? थर्टी वन ए क्या है? ये हमारे पार्ट थ्री में आता है, पहले तो ये जान लो, पार्ट थ्री में आता है, दैट मीन्स फंडामेंटल राइट। अब फंडामेंटल राइट में हमने एक क्लॉज छोड़ रखा है, हाँ, ये क्लॉज क्या है? Thirty one A, thirty one B, thirty one C. तो थर्टी वन ए कहता है कि वो लॉ जिंदा रह जाएंगे जो लॉ इनमें से कोई एक काम करने निकले होंगे, एक या सारे जो भी काम करने निकले होंगे। थर्टी वन ए कहता है अगर ऐसे पांच कैटेगरी के कानून आए हैं तो ये जो कोई भी कानून हो, चाहे लैंड रिफॉर्म्स एक्ट हो, कोई जमींदारी अबॉलिशन एक्ट हो, जो भी हो, from being challenge and invalidated, ये ये इनवैलिडेट नहीं होंगे, ये चैलेंज नहीं होंगे कोर्ट में, केवल इस वजह से कि ये fundamental rights का वायलेशन कर रहे हैं, आर्टिकल चौदह का, आर्टिकल उन्नीस का वायलेशन कर रहे हैं। नहीं, क्या है, अगर स्टेट कोई, अगर, अगर स्टेट कोई किसी की प्रॉपर्टी हथियाने के लिए या जब्त करने के लिए कोई कानून लाता है तो, अगर स्टेट किसी कोई प्रॉपर्टी का मैनेजमेंट अपने हाथ में लेता है तो, अगर स्टेट कोई कॉर्पोरेशन को या कोई ऐसे नगर निगम होते हैं या कोई हमारे इंडियन ऑयल निगम हो गया, प्राइवेट जो हमारा कॉर्पोरेशन लिमिटेड हो गया, कोई इस्पात निगम हो गया, तो अगर स्टेट इनको जोड़ता है, इनको तोड़ता है या इनको बनाता है, जो भी करता है, या स्टेट एक्सटिंग्विश कर दे या मॉड, या पूरा या, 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 या पूरा मॉडिफाई कर दे, क्या कुछ डायरेक्टर का राइट्स या कुछ शेयर होल्डर्स का राइट जो कॉर्पोरेशन चलाते हो, कोई कॉर्पोरेशन कुछ भी ले लो, यहाँ पे इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन हो गई, ओएनजीसी हो गई, आ, और क्या क्या ले लें, सेल ले लें, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इस्पात, इस्पात उद्योग, ठीक है, ये भी सब हो गया। अब एक्सटिंग्विशमेंट और मॉडिफिकेशन ऑफ माइनिंग लीज, तो अगर इनके लिए सरकार कोई कानून बना के ला रही है तो वो सरकार का कानून इस बात पर चैलेंज नहीं होगा कि वो, कि वो कोई फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है आर्टिकल चौदह या आर्टिकल उन्नीस का, ठीक है। फंडामेंटल राइट में ही पार्ट थ्री में ही घुसेड़ के रखा हुआ है थर्टी वन ए। चलो अब थर्टी वन बी की तरफ। <clears throat> थर्टी वन बी कहता है कि देखो साहब, जब भी थर्टी वन बी पढ़ना, पहली बात दो शब्द याद रखना, जो क्या है, नाइन्थ शेड्यूल। ओ भैया ये क्या है sir, ninth schedule? Sir ninth schedule तो पता है हमें, इतना मालूम है, नाइन्थ शेड्यूल जो है ये है हमारा ब्लैक होल। ब्लैक होल मतलब लो काम खत्म, इसमें अगर कोई एक्ट डल गया इसमें अगर कोई भी एक्ट, कोई एक्ट हो गया, कोई लॉ, कोई भी अगर चीज इसमें पड़ गई, वो क्या हो गई, वो सेफ हो गई। Without prejudice to the generality of the provisions contained in Article 31A, क्या होगा, none of the acts and regulations specified in the ninth schedule nor any of the provision thereof shall be deemed to be void. क्यों? क्योंकि वो फंडामेंटल राइट का वायलेशन कर रहे होंगे। नहीं, किसी कोर्ट में चैलेंज नहीं होंगे, किसी ट्राइब्यूनल में नहीं जाएँगे, कोई किसी भी, किसी भी चक्कर में नहीं पड़ेंगे, क्योंकि वो नाइन शेड्यूल में डले हुए हैं। बस ये बात है। नाइन शेड्यूल में कोई अगर कानून आ गया, वो कानून जिंदा रहेगा, वो कानून के पास ब्रह्मास्त्र है, वो कानून के पास, आ, जैसे कहते हैं इच्छा मृत्यु है, तो अब वो कानून अपने मन से रहेगा जब तक उसका मन हो। नाउ थर्टी वन बी की बात भी सुप्रीम कोर्ट ने बोली थी कि थर्टी वन बी बेटा डाल तो रहे हो, लेकिन केशवानंद भारती जजमेंट से पहले जो कानून उसमें डले हैं थर्टी वन बी में, ये याद रखना, थर्टी वन बी में बहुत बड़ा एक लूप होल डाला है सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने कहा नाइन शेड्यूल आपका मान गए हम, नाइन शेड्यूल बड़ा सही है, ठीक है, आपने अपने आप के लिए एक बहुत बड़ा शील्ड ढूंढ रखी है, गुड, ठीक है, नाइन शेड्यूल उसमें पड़ा हुआ है। नाउ क्या होगा, नाइन शेड्यूल में कुछ कानून डले होंगे, जो कानून 1973 25 अप्रैल या 24 अप्रैल, क्या डेट लिखूं, केशवानंद भारती केस, ठीक है, तो इस, इस डेट्स के बाद आफ्टर जो भी कानून उसमें डाले गए हैं नाइन शेड्यूल में, नाइन शेड्यूल में 200 प्लस कानून डले हुए हैं, नाम नाम लगे हुए हैं, लिस्ट बनी हुई है शेड्यूल में। नाइन शेड्यूल माने नौवीं सूची, तो इस सूची में ऐसे दो दो ढाई सौ नाम है कानूनों के। अगर इस डेट के बाद जो भी कानून इसमें गया है नाइन शेड्यूल में, ब्लैक होल में, अगर वो संविधान की अंतरात्मा छेड़ रहा होगा तो वो कानून को हम निकाल लेंगे बाहर। ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा। हम मान रहे हैं आपके पास पावर है, मान रहे हैं आपने बना लिया अपने लिए एक ढाल, अपने लिए एक ब्लैक होल, लेकिन इस तारीख के बाद जब हमने अपना बेसिक स्ट्रक्चर का नाम बताया है संविधान के का, तो संविधान का जो मूल भावना है, अगर इसके बाद, इस डेट के बाद कोई उसमें, कोई इसमें, कोई आपने डाला है इसमें कोई भी कानून का नाम, अगर वो संविधान को छेड़ रहा होगा, वो संविधान, वो हम उस, उस कानून को निकाल के बाहर पटक देंगे। ठीक है, ये बात हो गई। आगे बढ़ो, थर्टी वन सी कहता है कि ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना, जब तक कोई लॉ आता है और उसमें ऊपर ऑब्जेक्टिव लिखा होगा कि क्यों लाए हम इस एक्ट को, अच्छा ठीक है, लिखा तो लिखा क्या होगा कि ऑब्जेक्टिव ये है कि ये कोई डीपीएसपी को गिविंग इफेक्ट देने के लिए आया है, giving effect to such DPSP, such policy shall be called in question in any court. मतलब क्या है कि क्या है कि अगर आप पार्ट फोर को अपनाने के लिए या कोई डीपीएसपी को लागू करने के लिए कोई अगर एक लॉ लेके आए हो और उसमें ऑब्जेक्टिव में लिखा हुआ है ये, अब क्या हुआ, ऑब्जेक्टिव में लिख भी दिया आपने कि डीपीएसपी पूरी करनी है, डीपीएसपी लागू करने के लिए हम लेके आए हैं, लेकिन डीपीएसपी फुलफिल नहीं हो पाई, फुलफिल नहीं हो पाई, किसी तरह से डीपीएसपी जो है मारी जा रही है या डीपीएसपी जो है पूरी नहीं हो पा रही इस कानून की वजह से। इसका मतलब इस कानून को आप कोर्ट में लेके नहीं जाओगे, ठीक बात है। इसका मतलब है इस कानून को हम कोर्ट में लेके, हम कोर्ट में घसीट के हम उसको नलिफाई नहीं कराएँगे, नलिफाई नहीं होगा, मतलब वो कानून टिका रहेगा, भले ही उसमें ऑब्जेक्टिव में लिखा हुआ है लेकिन फुलफिल नहीं हो पाया डीपीएसपी। तो हम दोनों तरफ provided that where such law is is made by the कोई भी, कोई भी, कोई भी स्टेट की विधानसभा, the provisions of this article shall not apply thereto unless such a law having been reserved for the consideration of president has received his assent. मतलब कि जब स्टेट की विधानसभा कोई कानून बनाती है जो डीपीएसपी को लागू करने के लिए आया होगा और वो कानून अभी कानून बना नहीं है, वो विधेयक ही है और गवर्नर साहब ने राष्ट्रपति के लिए उसको रिजर्व कर लिया है, राष्ट्रपति जब तक उस पर दस्तखत नहीं करते तब तक उसका स्टेट का विधानसभा का वो कानून कानून नहीं बनेगा, तब तक उसको तो अभी कानून बनने के लिए हम अभी समय है उस पर आगे। लेकिन हम बात कर रहे हैं इसकी कि अगर कोई कानून है जो एवरेज कर रहा है या टेक अवे कोई फंडामेंटल राइट आर्टिकल 14 या आर्टिकल 19, वो इस वजह से नहीं मारा जाएगा कि उस पर लिखा हुआ था लेकिन वो पूरा नहीं हो पाया। चलने दो इनको, इनकी लड़ाई अपनी अलग ही चल रही है। चलो ठीक है, चले हम एफडीज के ऊपर, fundamental duties के ऊपर। ये कहां आ गए सर? ये आ गए पार्ट फोर ए, दोनों तरफ। अच्छा, मतलब ये पार्ट थ्री और पार्ट फोर के बाद अपना आगे आ गए। ये क्या है सर? ये हैं हमारे कुछ हमारे इंडियन, देखो इंडियन तक लिखा हुआ है, आगे लिख लो उसमें और सिटीजन्स, सिटीजन्स, ठीक है। ये duties है हमारी सिटीजन्स की, कुछ कुछ duties हैं। ड्यूटी क्या है सर? हमारी ग्यारह duties हैं। ये ड्यूटी बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये ड्यूटी एकदम से नहीं आई है, ये ड्यूटी हमने सीखी है पहले कहां से, यूएसएसआर देखा हमने, फिर हमने कहा अरे हमारे कहाँ है, हमारे कहाँ है स्वर्ण सिंह कमेटी, तो सरदार स्वर्ण सिंह जी, हमने कहा मालिक जरा एकदम से जरा जागो क्या हो रहा है। तो हुआ क्या, हमारे थोड़े टाइमलाइन याद करो, याद करो बिहार का मूवमेंट, कौन सा मूवमेंट की बात हो रही है यहाँ पे? बिहार में एक मूवमेंट हुआ था, जेपी मूवमेंट, जेपी आंदोलन। तो इसके बाद क्या हुआ, अब जेपी आंदोलन जब हुआ इसके बाद इस समय पे हमारे यहाँ पे देश में इंदिरा जी की सरकार, इंदिरा जी की सरकार ने क्या लगा दी, बहुत बड़ी चीज क्या होती है ये, इंटरनल इमरजेंसी। अब इमरजेंसी के दौरान हमारे जो लॉ मिनिस्टर थे, लॉ मिनिस्टर, तो लॉ मिनिस्टर साहब बोलते हैं कि यार हमारे देश के युवा, हमारे देश के लोग, हमारे देश के जनसंख्या को फर्क नहीं पड़ता है, ये लोग अपनी कोई ड्यूटी निभाना नहीं चाहते हैं। तो लॉ मिनिस्टर हमारे साहब बोलते हैं, गोखले जी कहते हैं कि साहब हमारे तो हमारे सारे मामले बिगड़ गए, हमारे देश की जनता जो है बिगड़ गई, ये सब बच्चे बड़े हो गए। तो अब ये लॉ मिनिस्टर साहब ने कहा कि हमारी ड्यूटी होनी चाहिए हमारे देश के प्रति कुछ। तो उन्होंने कहा कहाँ है ड्यूटी? तो उन्होंने कहा ड्यूटी तो नहीं पता है, इसके लिए क्या करते हैं हम सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी बनाते हैं। लो तो स्वर्ण सिंह जी आप जागो जरा, आप क्या करो, आप एक कमेटी बना लो, और कमेटी बनाते समय आपको याद रखना है कि क्या सा, कि क्या क्या हम देश के लोगों को दे सकते हैं बेस्ट। सो, हमने क्या क्या दिया, हमने बोला कि देखो साहब फंडामेंटल ड्यूटी कैसे देंगे हम, हम खाली एक इकलौता आर्टिकल लिखेंगे इक्यावन ए। अब इक्यावन ए के अंदर आर्टिकल इक्यावन तक तो क्या है हमारा डीपीएसपी है, यहां तक तो डीपीएसपी और इक्यावन ए, ये हो गया हमारा बस खाली एक, इसमें हमारे एफडीज होंगे। अब ए के अंदर A B C C, C करो इसको, सी डी ई ऐसे करके हमारे आगे। हम्म जे के, ठीक है, तो दस ग्यारह ही होंगे, जे के तक ही है हमारे एंड। चलो अब ड्यूटी हमने बना दी, ड्यूटी डाल दी हमने, नया पार्ट, एकदम नया पार्ट ही क्रिएट कर दिया, पार्ट फोर ए। ये ड्यूटी जो है, ये ड्यूटी आर नॉन एनफोर्सिएबल, मतलब कि इन ड्यूटी, ये ड्यूटी ना तो एनफोर्स कराई जा सकती है बहुत ज्यादा दम से, ना ही ये तो अब देखो ना ही ये जस्टिशिएबल है। पार्लियामेंट चाहे तो parliament can implement them with legislative enactment, जब तक कि प्रॉपर लॉ, प्रॉपर कानून, प्रॉपर इनैक्टमेंट ना आ जाए, प्रॉपर कोई एक्ट, जैसे नेशनल फ्लैग, जो हमारे नेशनल सिंबल्स और ये, हमारे डिसऑनर एक्ट, तो जब तक कि ऐसा कोई कानून अगर नहीं आ जाए तब तक कोई मतलब नहीं रह जाता किसी ड्यूटी का। अब ये ड्यूटी है, ये ड्यूटी ओनली भारतीय नागरिकों के लिए है, ये किसी दूसरे बाहर के देश के आए हुए नागरिक के लिए नहीं है ये ड्यूटी, ये हम ही को, ये हम ही को, ये हम ही के लिए है, हमारे लिए बस, ठीक है। स्वर्ण सिंह जी सरदार जी की कमेटी आई, इन्होंने इस कमेटी ने इमरजेंसी के दौरान ही बोला कि हाँ साहब देखो ऐसी ड्यूटी है, बड़ी अच्छी ड्यूटी होती है, मजा आएगा पढ़ने में। क्या ड्यूटी है? इन्होंने कहा ड्यूटी बहुत बढ़िया चीज है, ड्यूटी हमारी कॉम्प्रिहेंसिव है, ड्यूटी हमारी एकदम जो क्या है सब महिलाओं के लिए है, पर्यावरण के लिए है, हमारी ड्यूटी टॉलरेंस के लिए है, एजुकेशन, यूनिटी, इंटेग्रिटी, हर कोई चीज नहीं छूटेगी, आप देखो बस हमारे सब कुछ हमारे कवर हो जाएंगे उसमें। सो, हमने कहा लाओ बताओ कैसे कैसे पढ़े इसको। तो हमने कहा सबसे पहले तो याद करो यूएसएसआर, जो यूएसएसआर का कॉन्स्टिट्यूशन था ये क्या कहता था कि स्टेट ही स्टेट है बस, सिटीजन्स जो हैं वो स्टेट के सब्जेक्ट हैं, सिटीजन्स। तो इन्होंने कहा पहले सिटीजन्स राजा के सब्जेक्ट होते थे, किंग के सब्जेक्ट, किंग के सब्जेक्ट। हमने कहा हाँ ठीक है। तो इन्होंने कहा अब वो राजा अकेला अब राजा नहीं है, अब पूरा स्टेट किंग के सब्जेक्ट हो गए ये लोग, अब स्टेट सब्जेक्ट है, मतलब कि वहां जनता के अधिकार गए भाड़ में, वहां नहीं फर्क पड़ता है, पहले आपकी ड्यूटी है, बाद में आप अधिकार एंजॉय करना। हमने कहा मालिक ज्यादा हो जाएगा, इतना नहीं करना है हमें। तो उस समय हमारे संविधान के निर्माताओं ने कहा इसे तो अभी नहीं इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं, हमें नहीं चाहिए, ये सब बेकार है आर्टिकल, ठीक है। लेकिन उन्नीस सौ छिहत्तर होते ही हमारे यहाँ पे इंदिरा, जो हमारे इंदिरा गांधी जी की सरकार ने पार्ट फोर ए डाल दिया। पार्ट फोर ए में हमारे ग्यारह सब आर्टिकल है, छोटे छोटे A B C D E F G H I J K, ठीक है, आ गए हमारे। जब ये आए, उसके आने से पहले स्वर्ण सिंह जी ने काफी सारी बातें बता दी थी। स्वर्ण सिंह जी ने क्या बोला कि मैं ऐसी आठ ड्यूटी बता रहा हूं आपको, ये आठ ड्यूटी है, आठ duties, ठीक है। सरकार ने क्या करा, सरकार ने कहा ए, आठ बोल रहे हो, आठ बोल रहे हो, दस बोल रहे हो, इन्होंने कहा आठ बोल रहा हूं। सरकार ने कहा हम दस डालेंगे, लो हमारी हम तो हमारी इन्होंने बोली कि इन्होंने इन्होंने जो फंडामेंटल ड्यूटी बताई, इन्होंने कहा आठ, सरकार ने कहा हम डालेंगे दस। थैंक यू आपकी सर्विस के लिए, आपने बहुत अच्छी ड्यूटियां बताई। हमने कहा कि इसमें अच्छी लग रही कुछ वो हम ले रहे हैं, और सरकार ने कहा कुछ अच्छी नहीं लग रही वो हम नहीं ले रहे हैं, कुछ अपने मन से हम डाल रहे हैं, सरकार ने डाल दिया। जैसे क्या, पेइंग टैक्सेस, टैक्स देना, ये स्वर्ण सिंह जी ने बोला था, कमेटी ने बोला था कि इसको ड्यूटी बनाओ। वोटिंग इन इलेक्शन, ये ड्यूटी बनाओ, लेकिन सरकार ने इनको ड्यूटी नहीं बनाया, और सरकार ने अलग से अपनी दस ड्यूटी अपनी पूरी अपनी अपनी पूरी रखे रेडी रखी कि हम ये डालेंगे। छियासीवें अमेंडमेंट में दो हज़ार दो में एक और ड्यूटी जुड़ी, वो ग्यारहवीं ड्यूटी बन गई, ठीक है। वो ये कौन सी ड्यूटी है, अभी अभी देखिए हमने पीछे, ठीक है, ये भी ड्यूटी बन गई। इसका मतलब है कि उस समय पर स्वर्ण सिंह कमेटी जब बनी थी, स्वर्ण सिंह कमेटी के बनते समय ही ये बात हो गई थी कि यार ड्यूटी तो हमारी ऑलरेडी हमारे सनातन धर्म की में बात होती है, हमारे एंशिएंट टाइम से हमारे हमारे बाला हमारे माना जाता है कि इंडियन वे ऑफ लाइफ में धर्म, मेरा धर्म क्या है, मेरा धर्म है, मेरी सेंस ऑफ ड्यूटी क्या है कि मैं देश के प्रति, पर्यावरण के प्रति, इस धरती के प्रति, अपने देश के प्रति, आप स्टूडेंट्स आपके प्रति मैं अपनी सच्ची निष्ठा, आस्था, श्रद्धा के साथ मैं अपना काम करूंगा। अच्छा, इसका मतलब है हमारा पार्ट फोर ए जो है, जब इतना ज्यादा मुझे अपना सज्जन बना रहा है तो यानी कि वो टॉलरेंस बढ़वा रहा है, वो म्यूचुअल रिस्पेक्ट बढ़वा रहा है, वो प्लूरलिज्म की भावना रखवा रहा है मेरे अंदर। सबके लिए बेस्ट है ये, सबसे बढ़िया चीज है। राइट्स एंड duties दोनों के दोनों टुगेदर हैं, दोनों साथ में रहेंगे, एक सिक्के के दोनों पहलू हैं, जहां राइट्स गए वहां ड्यूटी भी चली जाएगी। तो हमने कहा जो राइट्स और duties हैं वो इंटीग्रल हैं, इनसेपरेबल हैं और कोरिलेटिव हैं। अब performance and observance of duties would fulfil the promise of part three only, मतलब पार्ट थ्री और पार्ट फोर अगर आप ड्यूटी भी निभा रहे हो तो आप पार्ट थ्री पार्ट फोर में योगदान दे रहे हो अपना। हमारी ड्यूटी है कि हम कोई काम बिगाड़े नहीं हमारे देश का, समाज का। तो ड्यूटी क्या करती है, this serve as a warning कि हमारे सिटीजन जो हैं हमारे देश के, ये सब एक्टिव रोल निभाएं, पैसिव रोल ना निभाएं, नेशन बिल्डिंग में योगदान दें। अब ये ऐसा ना बने म्यूट स्पेक्टेटर कि जाके पांच साल में जाके इलेक्शन वाले दिन में घर चले गए और घर जाके खा पी के सो गए। नहीं, आपको वोट देना है, आपको पॉलिटिकल डेमोक्रेसी में पार्टिसिपेट करना है, आपको कोई चीज बिगड़ने नहीं देनी है। चलो, इसका मतलब है कि आपके पास जो ये ग्यारह ड्यूटी है, इन ड्यूटियों में से कोई भी ड्यूटी आप ऐसा नहीं करते कि मैं ये वाली ड्यूटी निभाऊंगा ही नहीं, मुझे नहीं चाहिए, ये ड्यूटी सारी की सारी आपको निभानी है। क्या क्या लिखी है कि <coughs> हमारे देश का नेशनल एंथम इज्जत करोगे आप, नेशनल फ्लैग की इज्जत करोगे आप, देश के हमारे जितने भी हमारे आइडियल्स हैं, हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं, उनके आप इज्जत करोगे, यानी कि हमारी चेयर की, राष्ट्रपति की चेयर की गरिमा है, राष्ट्रपति, prime minister, speaker of Lok Sabha, इनको हम राइट ऑनरेबल कहते हैं, हिज एक्सेलेंसी कहते हैं, योर हाइनेस कहते हैं, जो भी कहते हैं। यहाँ पे नेशनल एंथम की बात है, नेशनल सॉन्ग की बात नहीं है। नेशनल सॉन्ग कौन सा है हमारा, वो अलग है, वो उसकी बात नहीं हुई है। संविधान में जो लिखा है वो नेशनल एंथम लिखा है बस। हमारे दूसरी बात क्या लिखी है, cherish and follow the noble ideals which inspired the national freedom struggle, कि हमारे देश का जो फ्रीडम स्ट्रगल हुआ है वो बहुत मेहनत से हुआ है, बहुत कुर्बानियां दी गई हैं, उस कुर्बानियों के लिए हम श्रद्धेय हैं, हम आज तक हम, हम उसके कर्जदार हैं, आगे भी रहेंगे। तो हमने कहा, तो हमने हमारे संविधान में लिखवा दिया गया कि जो हमारी आज़ादी के समय जो हमारी स्ट्रगल थी, हमारी वो इतनी बड़ी, इतनी बड़ी चौड़ी लंबी लड़ाई थी हमारी नब्बे साल की, सत्तावन से लेकर सैंतालीस तक, हालांकि उससे पहले भी लड़ाइयाँ हुई हैं पर सत्तावन सैंतालीस तक तो माना ही जाता है कि वो हमारा, हमारा स्ट्रगल पीरियड था। तो हमने कहा ये वो समय है जिस समय हमारे कई सारे हमारे लोग बड़े हुए, इन लोगों ने बड़ी बड़ी बातें बोली, वो क्या थी, वो हमारे आइडियल्स बने, वो हमारे इंस्पिरेशन बनी, वो हमारे, तो हम उनको आज भी फॉलो करेंगे, चेरिश करेंगे, ये बोल दिया गया। हमारे देश की सॉवरेंटी, यूनिटी, इंटेग्रिटी को हम प्रोटेक्ट रखेंगे, इसमें कोई दो राय है ही नहीं। चलो हम डिफेंड कर देंगे कंट्री को, हम जहां भी नेशनल सर्विस, जब भी हमारा देश हमको बुलाएगा, व्हेनेवर कॉल्ड अपॉन, हम अपनी ड्यूटी निभाएंगे, जिसी भी जैसे भी हाल में हम, हम कर लें। चलो, promote harmony and spirit of common brotherhood, यानी कि किसी भी हाल में हम आपस में कोई भी भावना ऐसी नहीं, ऐसी नहीं, ऐसी नहीं पनपने देंगे जिससे कि क्या हो, डिवीजन हो। मतलब हमारे देश में चाहे रिलीजियस, लिंग्विस्टिक या रीजनल या सेक्शनल डाइवर्सिटी जितनी भी है, हम उनसे ऊपर उठ के हम जो भी डेरोगेटरी प्रैक्टिसेस हैं या डिग्निटी ऑफ वुमेन के जो भी खिलाफ हैं, हम उनके ऊपर उठ के हम बड़े आदमी बनेंगे और हम ऐसी कोई बात नहीं बोलेंगे जिससे कि क्या हो, कोई कोई कटुता आपस में मन में आ जाए। ठीक है, ओके, आगे बढ़ो। अब आर्टिकल इक्यावन ए एफ कहता है कि प्रिजर्व कर दो rich heritage of of our composite culture. अब इसका क्या मतलब है, क्या लॉजिक है इसका? Composite culture, rich rich heritage बहुत ही वेग वर्ड है, बहुत जनरल वर्ड है, पर लेकिन है लिखा हुआ है। टू वैल्यू एंड प्रोटेक्ट, क्या करने के लिए? हमारे नेचर, हमारे हमारा नेचुरल एनवायरनमेंट, हमारे आसपास का फॉरेस्ट, हमारे लेक्स, रिवर्स, वाइल्ड लाइफ, हमारी कॉम्पेंसेशन, सॉरी, हमारे कॉम्पैशन फॉर लिविंग एनिमल्स, जितने भी हमारे आप आसपास हमारे जितने भी जीव जंतु हों जो जीवित हैं, हम उनके प्रति हम भावना रखेंगे प्यार की। और ये हमारा संविधान हमको देता है परमिशन कि आप क्या कर सकते हो, आप सारे जानवरों की देखभाल कर सकते हो जितनों की आप कर सकना चाहो। ठीक है, साइंटिफिक टेम्पर बनाएंगे हम, यानी कि लोगों में हम जागरूकता बनाएंगे, हम लोगों में जागरूकता यानी इंक्वायरी, क्यूरियोसिटी ये लाएंगे, ना कि लोग सोचे कि अभी भी वही उसी में जी लेंगे, पुराने ख्यालों के साथ जी लेंगे। नहीं नहीं नहीं, आगे बढ़ो, नई बात सोचो। Now safeguard public property and to abjure violence, कि लड़ाई झगड़ा नहीं, ये सब ये सब ऊपर नीचे की बातें नहीं। फिर आगे बढ़ो, हम क्या करेंगे, एक्सेलेंस करेंगे in all spheres of individual growth and collective activity, so that क्या होगा, nation constantly rises to great heights, higher higher levels of endeavour. मतलब हम सब अपना अपना योगदान दें तो नेशन अपने आप आगे बढ़ जाएगा। ठीक है, इक्यावन एक के ये जोड़ी गई, ये थी हमारी 2002 में जोड़ी गई थी कि हर पेरेंट की या गार्डियन की ये जिम्मेदारी है कि वो क्या करेगा, वो अपने बच्चे के लिए अपॉर्चुनिटी ऐसी बनवाएगा जिससे कि उसको एजुकेशन मिल सके, या वो अगर 6 से 14 के बीच का है तो भैया फिर तो उसको आरटीई एक्ट 2002, जिसकी वजह से आपका एडमिशन हो जाता है स्कूलों में, आपको पढ़ना पड़ेगा। तो हमारी ड्यूटियां हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं काफी सारी। ये क्या है, ये ड्यूटियां हमारे लिए, देखो आप देखो कितनी कितनी है, मॉरल लेसन है हमारे लिए, जो सरकार के लिए डीपीएसपी है हमारे लिए वो तो वो हमारे लिए एफडीज है। तो ठीक है, कुछ मॉरल ड्यूटी होती है, कुछ सिविक ड्यूटी होती है। जैसे मॉरल ड्यूटी क्या है हमारी कि यार हमारे जो आदर्श हैं, फ्रीडम, जो हमारी फ्रीडम स्ट्रगल के, हम उसको याद रखेंगे, ठीक है, ओके। और कुछ सिविक ड्यूटी है, जैसे हमारे संविधान की इज्जत, ये करना, ये हमारे लिए सिविक ड्यूटी है हमारी। कुछ ड्यूटी ऐसी है जो इंटीग्रेट करती है, कोडिफाई करती है इंडियन वे ऑफ लाइफ को सिंस एंटीक्विटी, पुराने जमाने पुराने जमाने से लेके आज तक जो जो उसको पिरो के रखती है हमारे धागे को। Now they serve as a source of inspiration for the citizens, correct बात है, ठीक है। लोगों के लिए हमारे आ, आ, हम, हम और आपके लिए इंस्पायर करने वाली बात है कि अगर किसी आप देखोगे रतन टाटा जी को, तो, तो रतन टाटा जी ने अपने आखिरी समय तक उन्होंने अपनी फंडामेंटल ड्यूटी अपने देश की छोड़ी नहीं। वो क्या थी कि देश के लोगों को जितना हो सकता है उन्होंने अपने मन तन मन धन से सब चीजें उन्होंने नवाजा, ठीक है, ओके। प्रमोट कर दो एक सेंस ऑफ डिसिप्लिन लोगों में, एक commitment to fulfil their dreams and aspiration while enjoying rights, के अधिकार तो मिल रहे हैं, ये कौन बनाएगा, ड्यूटी कौन पैदा करेगा, चलो ठीक है। They serve as a beacon light for judiciary, मतलब कि अगर कोई कानून आता है तो जुडिशरी इनमें भी आ, तो इनमें भी अपना एक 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 जैसे कहते हैं एक एग्जामिनेशन एंगल ढूंढ सकती है। अगर कोई कानून आया है और वो कानून कोई फंडामेंटल ड्यूटी को फुलफिल कराने के लिए के लिए के लिए पार्लियामेंट लेके आई है, तो उस एक्ट को एग्जामिन करने के लिए, एनालाइज करने के लिए या कोई भी चीज़ को कुरेदने के लिए, यानी हमारे जुडिशरी क्या करेगी, हमारे फंड, तो हमारे इनको देख लेगी, fundamental duties को देख लेगी, हमारे फंडामेंटल राइट को देख लेगी, डीपीएसपी को देख लेगी, कोई भी चीज़। चलो ठीक है, ये हो गया, समझ में आ गया। आगे चलते हैं, और क्या क्या बचा है सर। तो अब जब ये <coughs> कमेटी ने जब अपनी रिकमेंडेशन दी थी उन्नीस सौ छिहत्तर में, इन्होंने कहा था कि पूरा एक सेपरेट चैप्टर होना चाहिए फंडामेंटल ड्यूटी का। सरकार ने कहा हाँ ठीक है, सही लग रहा है बात, तो ये बात सही है, ठीक है। तो हमने क्या किया, हमने आर्टिकल इक्यावन एक सेपरेट चैप्टर बना लिया, हमने कहा लो ये दे दिया। इस कमेटी ने आठ दिए थे, आठ फंडामेंटल ड्यूटी दिए थे। इन्होंने कहा था कि parliament may provide legislation for the imposition या पेनल्टी। कोई भी अगर आपको फाइन लगाना है, पनिशमेंट देनी है कि अगर कोई ड्यूटी नहीं निभाई गई या कोई ड्यूटी को नहीं पूरा किया गया तो उस केस में जनता के ऊपर फाइन भी लगेगा, पेनल्टी भी लगेगी, सजा भी हो जाएगी, जेल भी हो जाएगी, जो हो जाएगी। और ये इन्होंने कहा था कि ये भी कि ये भी कि ये भी फंडामेंटल ड्यूटी में कहीं आप जोड़ सकते हो, ऊपर लिख दो, नीचे लिख दो, जो भी लिखना हो। और अगर कोई कानून आता है ऐसी पेनल्टी लाते, ऐसी पेनल्टी लाते हुए या पनिशमेंट आती है ऐसी पेनल्टी लाते हुए, कोई कानून अगर ऐसा आता है, it shall be out of the purview of judicial review. Judicial review नहीं होगा उसके ऊपर, on the ground of infringement of any of the fundamental rights. मतलब कि ड्यूटी निभाते हुए अगर किसी ने ड्यूटी अपनी पूरी नहीं निभाई, सही से नहीं निभाई, तो उसको पनिशमेंट मिलेगी। ऐसा कोई कानून आए, ऐसा कानून अगर कोई आया और वो कानून किसी का फंडामेंटल राइट वायलेट कर रहा होगा तो इस बात पर सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाएगा कोई। इन्होंने कहा, एक और चीज लिख लो आप, कि duty to pay taxes should be a fundamental duty of citizen. Duty और टू पे टैक्सेस, ये इन्होंने कहा था कि ये वाली अब ड्यूटी रखवाना, ये ड्यूटी बढ़िया है। सुप्रीम यहाँ पे, यहाँ पे हमारी यहाँ पे हमारी सरकार बोली मालिक ये ज्यादा हो गया, मालिक यहाँ पिघल गए, ये नहीं हो पाएगा। Parliament may provide for any penalty for failure to adhere to any FD. ठीक है, ये इनकी जो तीन ड्यूटी थी जो एक्सेप्ट नहीं हुई है वो कौन सी थी? No law imposing such penalty could be questioned in in the court. इसके अलावा duty to pay taxes should also be a fundamental duty of citizen. ये कहा था इन्होंने, नहीं हो पाई। सरकार ने कहा मालिक ये ना हो पाएगा, ज्यादा हो गया, ये तो बहुत बड़ा, ये तो बहुत बड़ी बात हो गई। तो इसके अलावा क्या हुआ, यानी कि इन्होंने जो दिए थे, इन्होंने कितने दिए? आठ। सरकार ने तीन नहीं माने, ठीक है, बचे कितने? पांच। सरकार ने अपने पांच और जोड़ दिए। ऐसे हमारे पास आई थी इक्यावन ए में शुरू में दस ड्यूटियां, ठीक बात है। स्वर्ण सिंह जी ने दिए अपने आठ, आठ में से तीन सरकार ने नहीं मानी, ये तीन ये रही। अब ये तीन कम हो गई तो बची कितनी? पांच। पांच में सरकार ने अपनी जोड़ी बनाई, पूरी टोटल हो गई हमारी दस। चलो ठीक है। इसके बाद वर्मा कमेटी आई। वर्मा कमेटी कुछ दस बारह पंद्रह ये और साल बाद आई। तो इस कमेटी ने कहा कि जरा हम देख लें अभी तक क्या बनाए। इस कमेटी ने कहा कि हम क्या करते हैं, हम अप्रोच को ही चेंज कर देते हैं, अप्रोच को रीओरिएंट करते हैं टू द स्कूल करिकुलम, और हम टीचर्स के एजुकेशन प्रोग्राम में, स्कूल्स में, हायर एजुकेशन में, हर जगह पे हम बोलेंगे fundamental duties को।
पढ़वाओ, सबको पढ़वाओ, सब जानेंगे इसको। फिर एनसीआरडब्ल्यूसी आया, एनसीआरडब्ल्यूसी 2002 में आया। ये क्या होता है, एक नेशनल कमीशन होता है जो रिव्यू करता है कि कॉन्स्टिट्यूशन का वर्किंग कैसी चली है। इन्होंने भी, इस कमीशन ने भी बोला था कि जस्टिस वर्मा कमेटी ने जो बोला हुआ है ये वाली बात, इसको इनकॉर्पोरेट करो, ये सही है, इस बात को लगाते रहो। सुप्रीम कोर्ट ने 2003 में क्या बोला था कि सेंट्रल गवर्नमेंट क्या बनाए, एक कानून बनाए for the enforcement of FDs by citizen as recommended by the justice Verma committee. कि जस्टिस वर्मा कमेटी ने जो रिकमेंडेशन दी है कि ये एफडीज पढ़वाई जाए स्कूलों में, कॉलेजों में, हर जगह बड़ी बड़ी जगहों पे, इसको पढ़वाने के लिए क्या आपने पढ़ा लेंगे बच्चे को? नहीं, ऐसे नहीं पढ़वाओगे। आप एक कानून बनाओ सेपरेट, कोई मतलब, आ, आ, imparting imparting education of fundamental duties in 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 higher education institutes act 2027 मान लेते हैं, चलो ऐसा ले लिया हमने, तो ऐसा एक एक्ट आ जाए। ये कहा, ये कहा सुप्रीम कोर्ट ने 2003 में। अच्छा ठीक है, क्या क्या एक्ट बने उसके बाद से, लेकिन आप देखो duties के अराउंड, तो वर्मा कमेटी ने बोला, उसके बाद उसके बाद इन्हों, इन्होंने कहा देखो साहब, हमने वर्मा कमेटी ने हमने कुछ और तो ढूंढ ही लिया है। क्या क्या, prevention of insults to national honour act, ये आपका ऑलरेडी है आपके पास, गुड वेरी गुड। इन्होंने कहा जो हमारा पीसीआर एक्ट है ये भी आपके पास ठीक है, ये भी अच्छा है। ये क्या है सर, ये है सिविल राइट्स का मतलब कि लोगों में हार, हारमोनी बनी रहे, एस सी एस टी का भेदभाव नहीं हो, कुछ भी चीज़ नहीं हो। फिर आरपीए एक्ट है हमारा ऑलरेडी, ये भी है, ठीक है। फिर इसके अलावा क्या है हमारे पास, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट भी है, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट भी है हमारे पास। इसका मतलब है ड्यूटी हमारी पूरी करने के लिए आपने एक्ट बनाए तो हैं, बात सही है, और भी चीजें बनाओ, जैसे क्या क्या, duty to foster the spirit of family values and responsible parenthood. ये वर्मा कमेटी ने बोला था कि इनको अब इंक्लूड करवाओ किसी तरह duties में। क्या, duty to pay taxes, duty to vote, या इंडस्ट्रियल या इंडस्ट्रियल जो, जो फैक्ट्रियाँ हैं, इन फैक्ट्रियों में क्या हो, फैक्ट्रियों में जो वर्कर्स हैं उनकी अपनी चलनी चाहिए, फैक्ट्रीज के वर्कर्स हैं उनकी कोई बात सुनने वाला कोई व्यक्ति हो, ये वर्कर, ये फैक्ट्रीज के जो मालिक होंगे, एम्प्लॉयर्स होंगे, और एम्प्लॉयर जो भी है, ये एम्प्लॉयर <clears throat> क्या करेगा, जो इन वर्कर्स के बच्चे हैं, चिल्ड्रन, ये इनकी एजुकेशन की चिंता करेगा मालिक। सरकार ने कहा मालिक ज्यादा ही करवा रहे हो, बहुत ज्यादा हो जाएगा, हमारी सरकार हमारी हमारे कौन हमारी फैक्ट्रियाँ बंद हो जाएँगी, नहीं हो पाएगा। तो ये फिर तो ये फिर तब उस समय नहीं हो पाया। तो मतलब कोई कानूनी रूप से इसको हमने पूरा पूरा खाका नहीं दिया, पर कई तरीके से कई <clears throat> सॉरी पर कई तरीके से कई सारे ऐसे ऐसे हमारी मिल हैं, शुगर मिल हो गई, पेपर मिल हो गई, जो मिल्स होती हैं, इन मिल्स के अराउंड क्या होता है, टाउनशिप होती है। ये टाउनशिप क्या होती है सर, यहाँ पे रहते हैं यही सब वर्कर्स, ये वाले वर्कर्स उस टाउनशिप में रहते हैं। उस टाउनशिप में जो रहते हुए इनके स्कूल, मार्केट, छोटे-छोटे हॉस्पिटल, क्लिनिक, ये सब कुछ वहीं के वहीं होते हैं। स्कूल, मार्केट, क्लिनिक, कोई डॉक्टर, कोई कुछ भी, कोई भी चीज़ हो गई, तो यानी कि बच्चों का ख्याल रखा जा रहा है, फैमिली का ख्याल रखा जा रहा है, जहां भी वो रह रहे हैं, जहां भी काम कर रहे हैं, तो ये सब होते ही होते हैं। ठीक है, ओके। अब fundamental rights, fundamental duty में कुछ कुछ कोरिलेशन, कुछ कुछ डिफरेंस, कुछ कुछ देख लेते हैं। तो ये आया है यूएस से और वो आया है हमारे यूएसएसआर से, ठीक है। ये कहां से कहां तक है? 12 से 35, ये है हमारे ओनली एक आर्टिकल जो ओनली एक पार्ट में है। अच्छा, ये हमारे एफआर हमारे जस्टिशिएबल भी हैं, एनफोर्सेबल भी हैं। हमारे बेचारे एफडीज ना, ना जस्टिशिएबल है, ना बेचारी एनफोर्सेबल है, कुछ नहीं है। अब ये देखो आप, एप्लीकेबल कैसे टू फॉरेनर्स एज वेल, जो हमारे एफआर होते हैं कुछ कुछ को छोड़ के, ये only only to Indians, only citizen, इनको दूसरी किसी की बात ही नहीं करनी। जो एफआर हैं ये ओरिजिनल टेक्स्ट में संविधान में लिखे हुए हैं, ये बाद में डाले गए थे हमारे संविधान के चालू होने के 27 साल बाद, मान लो ऑलमोस्ट 26-27 साल बाद। अब ये कैसे हैं? एक्सेप्ट आर्टिकल 17 के अलावा खुद सेल्फ एनफोर्सेबल है। आर्टिकल 14, 15, 16, ये सबके सब आर्टिकल्स क्या हैं? ये अपने आप से ही कहते हैं कि सब बराबर हो ही हो, इसमें कोई आर्गुमेंट नहीं है। ये नॉन एनफोर्सेबल हैं जब तक कि सरकार कोई कानून ना बना दे। इधर रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑन द स्टेट कि तुम ये नहीं होने दोगे, ये नहीं करोगे। यहाँ responsibility is on the individual कि तुम भैया ऐसा कर देना, कम से कम इतना तो कर लेना। इधर जो एफडीज होती है हमारी, ये कॉम्प्लीमेंट्री होती है टू fundamental rights. जो फंडामेंटल राइट हैं they are complementary to duties. तो कुछ कुछ तो सिमिलरिटी हमने कहा, ये तो जब एक हाथ से दे रहे हैं तो एक हाथ से लेना भी पड़ेगा। अब आगे बात करो, duties are the result of right to, जो भी, जो भी, जो भी आप राइट्स को फुलफिलमेंट करते हो। जब भी कहीं लिबरल डेमोक्रेसी की बात करना आप, वहां पे सिटीजन्स जिनको अधिकार मिलता है they will automatically fulfil essential duties. And सरकार क्या करेगी, will take its duty seriously. कैसे कि कोई ऐसा माहौल तैयार कर दे जहां पे लोग अपने अपने राइट्स, अपने अपने ड्यूटी एंजॉय कर सकें। Right to equality, against discrimination, minorities protection, सब कुछ क्या करता है, is ensured as fundamental right. ठीक है, fundamental duty of upholding unity, integrity, किसी में भेदभाव नहीं करना, महिलाओं की इज्जत करना, ये ऑटोमेटिकली फुलफिल हो जाता है। ऑटोमेटिकली इसको, इसको हम और फिर और, और कर सकते हैं जब हम ये वाले ऐसे अधिकारों को मानने लगे दूसरे के। ठीक है, right to liberty and freedom is ensured जब मिल जाए किसी को, तो इंडिविजुअल का डेवलपमेंट कैसा होगा, विल लीड टू एक्सेलेंस। अब साइंटिफिक टेम्पर बनेगा अपने आप से और रिस्पेक्ट फॉर नेशनल आइडियाज अपने आप ग्रो हो जाएंगे, यानी कि एक और ड्यूटी फुलफिल हो रही है। So in such a process state will do its duty, क्या, by enabling the fulfilment of social and economic democracy. यानी कि डीपीएसपी के द्वारा जब स्टेट, राज्य कोई ऐसा कानून बनाए, ऐसा माहौल बनाए जिसमें कि लोगों का सोशल फुलफिलमेंट, सोशल और इकोनॉमिकली वो, आ, जो, जो उनकी डेमोक्रेसी है वो शानदार रहे, तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, ये, आ, जो हमारे फंडामेंटल राइट है वो हमारे फुलफिल हो रहे होंगे और फंडामेंटल ड्यूटी हमारी वो भी बेहतर हो रही होगी। सो, ये थी हमारी सब चीजें। नाउ <coughs> सॉरी, आगे चलते हैं। जो फ्री नागरिक होते हैं they should be conscious of their duty. जब भी वो अपने राइट्स एंजॉय कर रहे हो तो वो भूल ना जाए कि उनके कुछ जिम्मेदारियां भी हैं। ये जिम्मेदारी किसके प्रति है? सबके प्रति है। आपके धर्म, सॉरी, आपकी, आ, देखो धरती माता के प्रति, आपके देश के प्रति, आपके पर्यावरण के प्रति, हर चीज के प्रति। राइट्स जो हैं एब्सोल्यूट नहीं है and they can not be enjoyed at the cost of others. आपकी सोसाइटी के प्रति आपकी जिम्मेदारी है। इसका मतलब है कि एडिशन टू चैप्टर फोर ए आपको पढ़ना पड़ेगा, आपको ऐसी बात पढ़नी पड़ेगी कि इमरजेंसी पीरियड में जब भी जो, जो हमारी इस कमेटी ने जो बोला था पार्ट फोर ए जब भी पढ़ो तो पार्ट फोर आपको ऑटोमेटिकली मिल रहा है। यानी कि duties like respect for national ideals, जो भी, जो भी हेरिटेज प्रोटेक्शन जो भी है, हार्मनी है, सब कुछ है, while promoting the welfare of citizen, सब कुछ करने के दौरान हमारा क्या होगा, एजुकेशन इंटरेस्ट लोगों का, बैकवर्ड क्लासेस का, सब कुछ होगा, बढ़िया रहेगा। जुडिशियल हमारी इंडिपेंडेंस बरकरार रहेगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी जब तक हमारी डीपीएसपी फंडामेंटल ड्यूटी हमारी फुलफिल होती रहे। ठीक है, ये बात समझ में आ गई, ओके ठीक है, डन है। नाउ कुछ कुछ इन्होंने हमारे केस हुए, हमने कहा सुप्रीम कोर्ट ने ला बताओ क्या कर दिया। इस समय पर 1992 में केस हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा अगर आपको कोई संविधान की कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी चेक करनी है कि संवैधानिक है कि नहीं, if the law in question seeks to give effect to any, any FD, any fundamental duty, it may consider such law to be reasonable. कब? इन रिलेशन टू आर्टिकल 14 और 19, तब इससे क्या होगा, उस लॉ को मरने से बचा लिया जाएगा। अगर वो लॉ फंडामेंटल ड्यूटी को इफेक्ट देने के लिए आया है, स्टेट कैन मेक लॉ, फिर तो हो सकता है to prevent violation of duties. Duty can not be imposed by writs. Supreme court ने कहा कि हम इसके लिए रिट जारी नहीं करेंगे, हम किसी हम किसी प्राइवेट व्यक्ति को ऐसे रिट नहीं, ऐसे रिट ऑर्डर नहीं देंगे, और ड्यूटी हम किसी बाहर के व्यक्ति को नहीं देंगे, खाली और खाली इंडियंस के लिए देंगे। अब ये बात देखो आप, आज के जमाने में बॉम्बे हाईकोर्ट ने भी क्या कहा कि सिटीजन डिस्चार्ज fundamental duties, भैया आपको अपनी ड्यूटी निभानी पड़ेगी, it is a fundamental duty of citizen to promote harmony, और कोई आप कॉमन ब्रदरहुड की बात के अलावा दूसरी बात मत करना जिससे कि क्या हो, आपस में द्वेष रंजिश पैदा हो जाए। वाइस प्रेसिडेंट हमारे सजेस्टेड, इन्होंने किया कि fundamental duty to be displayed in all education institutions, हर जगह पे, पब्लिक प्लेस में, पब्लिक ऑफिस पे, हॉस्पिटल में, हर जगह लगवा दो। और गवर्नमेंट ने क्या किया, इन्होंने कैंपेन भी क्रिए-, अ, ये, ये, आ, ऐसा बनाया था कि ताकि हमारे लोगों को फंडामेंटल, अ, अ, जो इनकी ड्यूटी है वो याद आ जाए। अब fulfilling our fundamental duty both fundamental and legal, ये है एक प्राइस जो हम चुकाते हैं ताकि हम सोसाइटी में रहने की, हम अपनी, अ, जो हमारी जो आज़ादी है उसके एवज में हम अपनी प्राइस देते हैं, वो क्या हमारी ड्यूटी। अब duties का कुछ कुछ क्रिटिसिज्म है, ये बोला गया क्या है ये वर्ड, क्या मतलब है, noble ideals, striving towards excellence, spirit of inquiry, ये कोई क्लियर बात लिखो जो किसी के समझ में आ जाए, ये कॉमन मैन के समझ में आ जाएगी ये सब बातें। ना, अगर नहीं तो फिर क्यों लिखी है सब कि सर अच्छा वर्ड है इसलिए लिखा है, तो पढ़ो तो अच्छा लगेगा। तो इन्होंने नहीं, ऐसे नहीं, merely the code of moral जो, जो प्रेसेप्ट है due to their non justiciable nature, क्या मतलब रह गया फिर इसका, जब आपने इसको जस्टिसेबल बनाया ही नहीं, व्हाट्स द पॉइंट, कोई पॉइंट ही नहीं है, रॉन्गली सीक्वेंस है, कोई मतलब नहीं है, जाने कैसे आपने किया है। पार्ट 3 के बाद रखना चाहिए था, पार्ट फोर ए क्यों डाला, आप पार्ट थ्री ए कर देते इसको, यानी कि पार्ट थ्री, पार्ट थ्री ए, ऐसा कोई पार्ट है ही नहीं ऐसा तो, और फिर हो जाता पार्ट 4, कितना सही रहता। कहां डाला है पार्ट फोर ए, यहां डाला है, क्या मतलब रह गया, फंडा कहते हो फंडामेंटल राइट के साथ है, फंडामेंटल राइट के साथ है, कैसे है, सीक्वेंस में ही नहीं है, और आप पार्ट फोर ए से चिपका के रख रहे हो एंड इंक्रीज कर रहे हो बर्डन ऑफ पार्ट 3, कुछ नहीं है ये, तो ये कुछ नहीं बचा है, लिस्ट इज नॉट एग्जॉस्टिव। पहली बात तो अभी ये सब कहाँ है, ड्यूटी, ये वाली ड्यूटी कहाँ है, ये कोई मतलब है इनका, फिर कोई पॉइंट नहीं रह गया। सो, अभी ड्यूटी में और भी चेंज हो सकते हैं, और भी आगे चीज आ सकती है। ये तो हो गया हमारा चैप्टर खत्म। अगली बार हम पढ़ेंगे अपना बेसिक स्ट्रक्चर, इसके बाद फिर हम पढ़ेंगे अपना सेलिएंट फीचर्स, हमारे जो भी चीजें हमारे पार्लियामेंट सिस्टम का, तो पार्लियामेंट्री सिस्टम होगा हमारा उसमें, और भी हमारे जो भी हमारे छोटे चैप्टर हैं वो उसमें आ जाएंगे अगली बार, ठीक है। तो मिलेंगे next week, till then you keep studying, stay safe, good luck.